हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं विवेक एक बार फिर से आप सभी साथियों का आपके अपने परिवार Exampur में हार्दिक स्वागत करता हूं। हम हैं Exampur, कलम से क्रांति। एक बार तो ऐसा लगा मेरा बिस्तर ना दिख जाए, कैमरा भी ऐसे फोकस कर रहा है। साथियों, कल आप लोगों ने जो साथ दिया मेरा इतना, अपने बड़े भैया का, विवेक का, उसके लिए मैं आपका बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, बहुत ज्यादा आपका धन्यवाद करता हूं। आज ये स्पेशल क्लास मैंने मात्र दो घंटे की रखी है। कितने घंटे की क्लास है? दो घंटे की। मेरी कोशिश है कि मैं आपको चुनिंदा प्रश्नों के माध्यम से बच्चा जितना भी आपका साहित्य है, पत्र पत्रिका है, पुरस्कार है, वो खत्म कर दूं। तो सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन है, थोड़ा तेजी से चलेंगे। यदि आपकी थ्योरी तैयार नहीं है तो बाबू मैंने पांच घंटे की क्लास करा रखी है थ्योरी की, आप उस पांच घंटे की क्लास को रिवाइज कर लो। डबल स्पीड पर देखोगे तो आपको ज्यादा से ज्यादा लगेगा, मान लेता हूं दो घंटे लगेंगे। तो अगर थ्योरी तैयार नहीं है साहित्य की तो आप वो क्लास देख लेना, थ्योरी तैयार है तो आप ये क्लास आपको फायदा देगी। एक बार सभी लोग कमेंट्स में लिख दीजिए, वर्दी मेरा जुनून रे सुल्तान कर दे चढ़ाई। मैं थोड़ा तेजी से नहीं बोलूंगा, पता चले सुल्तान का जी बाहर निकल आया, मुंह के रास्ते मुझे हो रही है बहुत तेज खांसी, तो मैं बस कैसे कैसे पढ़ा रहा हूं। मैंने दो सीसी खत्म कर दी, पियक्कड़ बन गया मैं खांसी की दवा का। चलिए, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस भाषा से संबंधित है? ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना किसने की थी? बहुत ध्यान से समझिएगा। ज्ञानपीठ अवार्ड जो है साथी, ये भारतीय ज्ञानपीठ संस्था देती है। कौन सी संस्था देती है? भारतीय ज्ञानपीठ। ये दो पुरस्कार देती है, एक तो ज्ञानपीठ पुरस्कार देती है, और ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में की थी इन्होंने, और एक देती है मूर्ति देवी अवार्ड, मूर्ति देवी अवार्ड, ठीक है भैया, मूर्ति देवी अवार्ड, ठीक है। भारतीय ज्ञानपीठ संस्था उन्नीस सौ चौवालीस में शांति शाहूलाल जैन जी के द्वारा की गई थी, शांति शाहूलाल जैन जी के द्वारा, जबकि ज्ञानपीठ उन्नीस सौ इकसठ में स्थापित। जो ये कुल भाषा है, अच्छे से याद रखिएगा, कुल भाषा जिनमें ज्ञानपीठ दिया जाता है वो हो जाती है तेईस, बाईस तो आठवीं अनुसूची की, बाईस तो आठवीं अनुसूची की, और एक हो जाती है अंग्रेजी। अंग्रेजी में एक ही बार दिया गया है चौवनवा ज्ञानपीठ, जो दिया गया है अमिताभ नाम के एक व्यक्ति थे। तो पूछेगा इसका संबंध किससे है? संविधान की आठवीं अनुसूची की सभी भाषाओं के साथ साथ अंग्रेजी से भी इसका संबंध है। अंग्रेजी याद रखिएगा आठवीं अनुसूची में नहीं आती है, अंग्रेजी आठवीं अनुसूची में नहीं आती है। पहली बार उन्नीस सौ पैंसठ में दिया गया जी शंकर कुरूप जी को। हिंदी में पहली बार उन्नीस सौ अड़सठ में दिया गया, हिंदी में पहली बार उन्नीस सौ अड़सठ में सुमित्रा नंदन पंत जी को, और लास्ट जो दिया गया है वो दामोदर मोजो जी को दिया गया है, ठीक है भैया, कोंकणी भाषा के।
ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना किसने की थी? मैंने कहा ज्ञानपीठ पुरस्कार कौन सी संस्था देती है? भारतीय ज्ञानपीठ। और भारतीय ज्ञानपीठ संस्था के संस्थापक कौन है? शांति प्रसाद जैन या शाहू शांति प्रसाद जैन इनका नाम था। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना 1961 में इन्हीं के द्वारा की गई और 1965 में प्रथम बार दिया गया। 1965 में याद रखिएगा, यह साथी प्रथम बार दिया गया है। यह अवार्ड पहली बार कब दिया गया है? ज्ञानपीठ अवार्ड। तो अच्छे से याद रखिएगा, ये 1965 में पहली बार दिया गया। पहले का उत्तर डी, दूसरे का उत्तर भी आपका बिल्कुल सही है। तीसरे और चौथे का उत्तर दीजिए। पूछा है अज्ञेय जी की किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? चलिए, अज्ञेय जी को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो हिंदी को दस बार मिल चुका। हिंदी को कितनी बार मिल चुका? दस बार मिल चुका। हिंदी के ग्यारह लेखकों को, हिंदी के ग्यारह लेखकों को, जैसे उन्नीस सौ अड़सठ में चिदम्बरा के लिए पंत जी को, चिदम्बरा के लिए पंत जी को, फिर उन्नीस सौ बहत्तर में रामधारी सिंह दिनकर जी को उर्वशी के लिए, रामधारी सिंह दिनकर जी को उर्वशी के लिए, फिर 1978 में याद रखिएगा अज्ञेय जी को, अज्ञेय जी को कितनी नावों में कितनी बार के लिए, कितनी नावों में कितनी बार के लिए, अज्ञेय जी को 1978 में, फिर 1982 में यामा के लिए महादेवी वर्मा को, यामा के लिए याद रखिएगा महादेवी वर्मा को, यामा के लिए याद रखिएगा महादेवी वर्मा को, यामा के लिए किसको मिला? महादेवी वर्मा जी को। इसी प्रकार आप देखेंगे लास्ट 2017 में कृष्णा सोबती, हिंदी की बात कर रहा हूं, तो कितनी नावों में कितनी बार के लिए अज्ञेय जी को क्या मिला? ज्ञानपीठ। और आंगन के पार द्वार, आंगन के पार द्वार इस रचना के लिए साहित्य अकादमी, आंगन के पार द्वार इस रचना के लिए कौन सा अवार्ड मिला? साहित्य अकादमी अवार्ड मिला। इसके लिए कौन सा अवार्ड मिला? साहित्य अकादमी अवार्ड मिला। महादेवी वर्मा जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति पर मिला? सन 1982 में हिंदी की पहली महिला लेखिका, इन्हीं को इसके लिए 1981 में इनको भारत भारती, महादेवी वर्मा जी को याद रखिएगा, प्रथम भारत भारती पुरस्कार भी मिल चुका है। प्रथम भारती भारत भारत भारती पुरस्कार भी उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान की तरफ से मिल चुका है। यह रचना थी यामा, इसमें इनकी पहली रचना निहार, नीरजा, रश्मि और शांधे गीत, इन चार से मिलकर बनी थी ये। याद रखिएगा, पूछेगा निहार, नीरजा, रश्मि, सांधे गीत, तो तीसरे का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है, चौथे का उत्तर सी आपका बिल्कुल सही है। चलिए साथी, पांचवें और छठे का उत्तर दो। पांचवें और छठे का, आज जो आर ओ आर ओ का पेपर हुआ है ना, कल जो तुम्हारी हिंदी की क्लास थी कल वाली रात, उससे 50% आर ओ आर ओ का कल वाली क्लास से आया है। आर ओ आर ओ इतना हाई पेपर होता है तब भी।
और कृषि वाली जो क्लास ली थी ना, कृषि वाली आप लोगों के लिए, उससे आठ क्वेश्चन आए, कृषि के सात क्वेश्चन उसी क्लास से हैं, हालांकि वो पेपर लीक हो गया। चलिए साथियों, सभी लोग ध्यान से थोड़ा तेजी से उत्तर देना, क्योंकि यदि आपने थ्योरी नहीं की Exampur से साहित्य की, तो पांच घंटे वाली साहित्य की मैराथन Exampur से कर लो। मैं आपसे हाथ जोड़कर एक टीचर निवेदन कर रहा है, अगर ये क्लास आपने नहीं की तो आप ये उत्तर नहीं दे पाओगे, क्योंकि मैं इसमें केवल रैपिड फायर चलूंगा। दूसरी बात आप सभी समझ लें, आज मैं आपसे शेयर के लिए नहीं कहूंगा, कल आपने मेरा मान सम्मान रख लिया, आज आप जितना स्वयं से कर सके जरूर करके चलिएगा, ठीक है बच्चा। जिस जितने बच्चों को इसका फायदा हो जाएगा उतनी अच्छी बात है। सुमित्रा नंदन पंत जी को किस कृति पर, आप जानते हैं सर उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ अड़सठ में सुमित्रा नंदन पंत जी हिंदी के प्रथम कवि थे, हिंदी के प्रथम कवि थे जिन्हें साथी ये चिदम्बरा के लिए मिला। किसके लिए? चिदम्बरा के लिए। लोकायतन के लिए इनको सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार मिला। उन्नीस सौ पैंसठ में सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार। कला और बूढ़ा चांद के लिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिला। कला और बूढ़ा चांद के लिए इनको क्या मिला था? साहित्य अकादमी अवार्ड मिला। साहित्य अकादमी अवार्ड कितनी भाषाओं के लिए? देखिए अगर इसकी स्थापना की बात हो कि साहित्य अकादमी अवार्ड की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौवन में। पहली बार कब दिया गया? उन्नीस सौ पचपन में। यह याद रखिएगा, बाईस तो आठवीं अनुसूची की, एक राजस्थानी हिंदी और चौबीसवीं साथी अंग्रेजी। तो ये कितनी भाषाओं में दिया जाता है? कुल चौबीस भाषाओं में। रुपए एक लाख का पुरस्कार है। तो वही पूछा है। पांचवें का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है, छठे का उत्तर भी आपका बिल्कुल सही है। सातवें आठवें का बताइए, सातवें आठवें हरिवंश राय बच्चन जी को किस कृति के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड मिला और रामधारी सिंह दिनकर जी को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? तो देखिए हरिवंश राय बच्चन जी को सन उन्नीस सौ अड़सठ में मिला। कब मिला? सन उन्नीस सौ अड़सठ में, दो चट्टाने के लिए। किसके लिए? दो चट्टाने। हरिवंश राय बच्चन जी को प्रथम सरस्वती सम्मान भी मिला है, प्रथम सरस्वती सम्मान भी मिला इनकी आत्मकथा के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में प्रथम सरस्वती सम्मान। हरिवंश राय बच्चन जी। मधुबाला याद रखिएगा उन्नीस सौ पैंतीस में इनकी ये पहली मधुशाला, मधुबाला इनकी साथी पहली रचना है, तो बाला शाला ऐसे करके आप याद रखिएगा। <coughs> रामधारी सिंह दिनकर जी को उन्नीस सौ बहत्तर में याद रखना, उन्नीस सौ बहत्तर में इनको ज्ञानपीठ अवार्ड मिला उन्नीस सौ बहत्तर में, और किसके लिए? उर्वशी के लिए। जबकि साथी संस्कृति के चार अध्याय इस पुस्तक के लिए रामधारी सिंह दिनकर जी को, रामधारी सिंह दिनकर जी को साहित्य अकादमी अवार्ड मिला। एक बात और याद रखिएगा, साहित्य अकादमी अवार्ड उन्नीस सौ बासठ में नहीं दिया गया है, साहित्य अकादमी अवार्ड उन्नीस सौ बासठ में नहीं दिया गया है। तो सातवें का उत्तर भी, आठवें का उत्तर सी आपका बिल्कुल सही है। नौवें और दसवें का उत्तर दीजिए, किस वर्ष से लेखक को और उनकी कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार सम्मानित करना आरंभ हुआ। देखिए, साहित्य अकादमी अवार्ड ये दिया 24 भाषा में जाता है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई है। इस अवार्ड की स्थापना कब हुई भैया? उन्नीस सौ चौवन में। लेकिन कहा है किस वर्ष से देना प्रारंभ हुआ और हिंदी के लिए प्रथम किसे मिला? माखनलाल चतुर्वेद, चतुर, माखनलाल चतुर्वेदी जी को हिम तरंगिणी के लिए, जिनको एक भारतीय आत्मा भी कहा जाता है, जिन्हें एक भारतीय आत्मा भी कहा जाता है। इन्हें फूल की अभिलाषा वगैरह भी नहीं की है, हिम तरंगिणी, हिम किरीटनी। तो 1955 में पहली बार दिया गया, 1955 में पहली बार दिया गया। किस कृति के लिए कवि नागार्जुन को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, यह किस भाषा में? देखिए नागार्जुन, नागार्जुन खिचड़ी विप्लव देखा हमने, इनका काव्य है खिचड़ी विप्लव देखा हमने, ये इनका काव्य बहुत ही फेमस। बलचनामा रतिनाथ की चाची, ये इनके उपन्यास हो जाते। हिंदी मैथिली दोनों में लिखते थे। हिंदी मैथिली, वैद्यनाथ मिश्र इनका बचपन का नाम था। इनको मैथिली के लिए, इनको किस, तो हिंदी मैथिली दोनों में लिखते थे, मैथिली के लिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिला। नौवें का उत्तर ए, दसवें का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है। ग्यारह और बारह पर आ जाते हैं। कला और बूढ़ा चांद के लिए सुमित्रा नंदन पंत जी को कौन सा पुरस्कार मिला? कला और बूढ़ा चांद के लिए। और कौन सी कृति सन उन्नीस सौ तिरसठ में साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता अमृत राय की है? अमृत राय, ये याद रखिएगा, प्रेमचंद जी के पुत्र थे। कला और बूढ़ा चांद के लिए सुमित्रा नंदन पंत जी को किस साहित्य पुरस्कार से? तो देखिए ज्ञानपीठ तो इन्हें चिदम्बरा के लिए मिला, ज्ञानपीठ चिदम्बरा के लिए व्यास सम्मान मिला नहीं इनको। आप देखोगे मंगला प्रसाद भी नहीं, इनको यहां पे हटा दो। हिंदी साहित्य अकादमी अवार्ड कला और बूढ़ा चांद के लिए कौन सा मिला? हिंदी साहित्य अकादमी अवार्ड उन्नीस सौ तिरसठ में। देखिए निराला की साहित्य साधना, ये रामविलास शर्मा जी को मिला। मुक्तिबोध जैनेन्द्र, मुक्तिबोध जैनेन्द्र, मुक्तिबोध जैनेन्द्र, याद रखिएगा यहां पर आप श्री लाल शुक्ल राग दरबारी, श्री लाल शुक्ल राग दरबारी, श्री लाल शुक्ल राग दरबारी, निराला की साहित्य साधना रामविलास शर्मा जी को। ये प्रेमचंद कलम का सिपाही, ये साथी याद रखिएगा प्रेमचंद कलम का सिपाही, ये किसकी रचना हो जाती है? तो क्या कहोगे भैया? प्रेमचंद कलम का सिपाही, ये किसकी रचना उन्नीस सौ तिरसठ में? आप कहोगे भैया जी प्रेमचंद कलम का सिपाही। तो ग्यारह का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है, बारह का उत्तर भी आपका बिल्कुल सही है। तेरह चौदह पर आ जाते हैं। तेरह चौदह, मुक्तिबोध के लिए जैनेन्द्र कुमार जी को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? मुक्तिबोध उपन्यास है, मुक्तिबोध उपन्यास है। देखिए एक गजानन माधव मुक्तिबोध है, वो उनका सरनेम है, चांद का मुंह टेढ़ा है।
गजानन माधव मुक्तिबोध ये इनका सरनेम है और इन्होंने मुक्तिबोध के नाम से क्या लिखा था? उपन्यास, जिसे साहित्य अकादमी अवार्ड मिला। तो मुक्तिबोध के लिए जैनेन्द्र कुमार जी को साहित्य अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया। जैनेन्द्र कुमार परख, सुनीता, इन सब के रचनाकार। नीलम देश की राजकन्या इत्यादि इनके कहानी संग्रह हो जाते हैं। नीलम देश की राजकन्या इत्यादि क्या हो जाते हैं? इनके कहानी संग्रह हो जाते हैं। त्यागपत्र, सुनीता, ये सब इनके उपन्यास हो जाते हैं। मुक्तिबोध, नीलम देश की राजकन्या, ये इनका कहानी संग्रह। तो तेरह का उत्तर भी श्री लाल शुक्ल। देखिए इन्हें व्यास सम्मान मिला है विश्रामपुर के संत के लिए। किसके लिए? विश्रामपुर का संत, इसके लिए व्यास सम्मान। और राग दरबारी के लिए इनको उन्नीस सौ उनहत्तर के दरमियान में साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था। उन्नीस सौ उनहत्तर के दरमियान में इनको कौन सा पुरस्कार मिला? राग दरबारी। उन्नीस सौ उनहत्तर के दरमियान में क्या मिला? राग दरबारी के लिए। ठीक है भैया, तेरह का उत्तर भी आपका बिल्कुल सही है, चौदह का उत्तर है आपका बिल्कुल सही है, चौदह का उत्तर है आपका बिल्कुल सही है। चलिए साथियों एक बार सब लोग शेयर करके चलना, कल के जैसे एक बार सब साथी मिलकर क्लास के लिंक को शेयर कर दो। दो घंटे की क्लास है, पूरी क्लास लिए बिना मत जाना। साहित्य भगवान ने चाही तो आप लोगों को बहुत फायदा मिलेगा, भगवान ने चाही तो बहुत फायदा मिलेगा। एक बार खींचकर शेयर कर दीजिए सब लोग कल की तरह। आज भी चाहे अगर आप लोगों ने साथ दे दिया तो लगातार दो दिन हम लोग आज उठा के चलेंगे। चलिए बहुत ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से एक एक चीज को पढ़ा रहा हूं। हालांकि मैंने फिर से कह दिया आपसे कि इसका डीपली जो पांच घंटे की क्लासों से लेना पड़ेगा, ये तो मैं आपको टू दी पॉइंट करा रहा हूं। सौ सवा सौ क्वेश्चन है, डेढ़ सौ, दो घंटे में पूरे साहित्य पत्र पत्रिका बढ़िया तरीके से। सन उन्नीस सौ चौहत्तर में साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त शिव मंगल सिंह सुमन की रचना मिट्टी की बारात, यह किस विधा की कृति है? शिव मंगल सिंह सुमन, इन्होंने एक रचना रची जिसका नाम था मिट्टी की बारात। मैं इसको कैसे याद कराता हूं? भगवान शिव जी की बारात, वहां से याद करिएगा। यह काव्य है, यह पोइट्री है, यह कविता है, यह काव्य है। श्रीलाल शुक्ल को उनकी किस कृति पर व्यास सम्मान मिला? मैंने कहा देखो, राग दरबारी के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड, और जो मैं जिस क्वेश्चन में एक्सप्लेनेशन करूं वहां गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, जो एक्सप्लेनेशन करूं वहां गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। बढ़िया दिख रहा, बढ़िया दिख रहा।
ये से हो रहा है ना।
बेटा जो लुप लुप हो रहा मैं उसे कैसे ठीक करूं? अब ये लुप लुप तो पेपर में यहां लुप लुप हो रहा है, वो हो सकता है इसकी वजह से, लाइट की वजह से, पर चलो कोई बात नहीं। ये अर्जुन नहीं है जिसको लुप लुप दिख रही है, वो अर्जुन नहीं है, वो है भीम, और उसे दुनियादारी दिख रही है। अर्जुन को केवल क्वेश्चन दिखते। तुम अर्जुन या भीम हो, सब लोग कमेंट लिख के दिखा दो, अर्जुन हो या भीम हो। अरे तुम अर्जुन हो, अर्जुन को केवल क्वेश्चन दिखते हैं, लुप लुप नहीं दिखती। मुझे खांसी है, बीमार हूं, ये सब है, लेकिन मुझे दिख रहा है क्या? नहीं। जब मुझे नहीं दिख रहा तुम्हें कैसे दिख रहा है? तुम्हें लुप लुप दिख रही है। तो याद रखिएगा काव्य। तो राग दरबारी के लिए इनको क्या मिला? इनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिला। जबकि विश्रामपुर का संत, इसके लिए क्या मिला? व्यास सम्मान मिला। पंद्रह का उत्तर बी, सोलह का उत्तर डी, सत्रह अठारह का उत्तर दो, सत्रह अठारह का उत्तर दो, सत्रह अठारह का उत्तर दो। व्यास पुरस्कार से सम्मानित न भूतो न भविष्यति, ये किस लेखक की रचना है? न भूतो न भविष्यति, ये किसकी रचना है? न भूतो न भविष्यति कुंवर नारायण की हो जाती है आत्मजयी, कुंवर नारायण आत्मजयी, कुंवर नारायण आत्मजयी। नरेश की हो जाती है अरण्य इत्यादि, नरेश मेहता अरण्य इत्यादि। रामदर्श मिश्र की हो जाती है आम के पत्ते, आम के पत्ते इत्यादि रचना हो जाती है। व्यास सम्मान न भूतो न भविष्यति, ये नरेंद्र कोहली की रचना है। न भूतो न भविष्यति, ये किसकी रचना है? नरेंद्र कोहली की। हिंदी अकादमी का शलाका सम्मान सबसे पहले किसको दिया गया? ये दिल्ली हिंदी अकादमी देती है, दिल्ली सरकार की हिंदी अकादमी सबसे पहले। देखिए डॉक्टर रामविलास शर्मा, इनको प्रथम व्यास सम्मान भी मिला है, इनको प्रथम शलाका सम्मान भी मिला है, इनको प्रथम शलाका सम्मान भी मिला है। सत्रह का उत्तर सी, अठारह का उत्तर सी आपका बिल्कुल सही है। उन्नीस बीस का उत्तर दीजिए। भारत भारती पुरस्कार इनमें से किसको सबसे पहले दिया गया? उन्नीस सौ इक्यासी में भारत भारती उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ के द्वारा दिया जाता है, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ के द्वारा। बताइए सब लोग खींचकर उत्तर दीजिए। बहुत शाबाश कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से फिर कोई गंगा निकलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा फैलाना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है यह सूरत बदलनी चाहिए। मेरे सीने में ने सही, तेरे सीने में सही, लगी हो आग कहीं भी, यह आग वर्दी पहनकर ही बुझनी चाहिए, वर्दी आने के बाद ही बुझनी चाहिए।
बहुत बढ़िया, याद रखिएगा महादेवी वर्मा जी को पहला भारत भारती पुरस्कार, महादेवी वर्मा जी को पहला भारत भारती पुरस्कार महादेवी वर्मा जी को। लोकायतन के लिए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार पहली बार किसको दिया गया? यह पहला सोवियत लैंड भी था 1965 में। इनको साथी ज्ञानपीठ चिदम्बरा के लिए, कल और बूढ़ा चांद के लिए साहित्य अकादमी। किसकी बात कर रहे हैं सर? सुमित्रा नंदन पंत जी की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? सुमित्रा नंदन पंत जी की बात कर रहे हैं। 19 का डी, 20 का ए, 19 का डी, 20 का ए, 21 और 22 का उत्तर दीजिए। साकेत महाकाव्य के लिए कवि मैथिली शरण गुप्त जी को कौन सा पारितोषिक दिया गया था? कौन सा पारितोषिक दिया गया था? खड़ी बोली के सर्वप्रथम कवि कौन माने जाते हैं? खड़ी बोली के सर्वप्रथम कवि कौन माने जाते हैं? कर दो बच्चों एक बार क्लास के लिंक को शेयर मार के आओ और हिम्मत मत हारना। यह बात तय हो चुकी है कि पेपर तुम्हारे कंटेंट में से फंस रहा है। बच्चा कृषि वाली क्लास कराई थी आठ क्वेश्चन, अभी टेलीग्राम पर विवेक सर नोट्स वाले पर शेयर कर दूंगा, खुद अपनी आंखों से चेक कर लेना। अरे आज ये बड़ा दिक्कत कर रहा है, ये थोड़ा बीच में दिक्कत आए कोई बात नहीं, आज साथ नहीं दे रहा है ये कैमरा, पर तुम मत घबराना, हम और तुम तो साथ है ना, छोटे भाई बड़े भाई दोनों साथ, छोटी बहन बड़े भाई सब साथ। दूसरी बात, कल हिंदी वो भी आज के पेपर में आरओ आरओ में डिट्टो, कुछ को छोड़कर, लेकिन याद रखिएगा ये तो मतलब आरओ आरओ तो तुमसे बहुत ऊपर है, कांस्टेबल में तो कुछ भी नहीं बचेगा, कुछ भी। बस आज कल हमने व्याकरण वगैरह कर लिया, आज ये हो जाए साहित्य, और कल से पूरा ध्यान किस पर देना है भैया जी? कल से पूरा ध्यान जीके पर देना है। होता ना वो कुछ सही करता है इसको, पर चलिए कोई बात नहीं। साकेत पर साथी मंगला प्रसाद, साकेत पर मंगला प्रसाद, ये साथी मंगला प्रसाद अखिल भारतीय साहित्य सम्मेलन के द्वारा दिया जाता है। अखिल भारतीय साहित्य सम्मेलन के द्वारा, अखिल भारतीय साहित्य सम्मेलन के द्वारा यह पुरस्कार 1923 से दिया जाता है। यह कामायनी के लिए जयशंकर प्रसाद जी इत्यादि को मिल चुका है। खड़ी बोली के सर्वप्रथम अमीर खुसरो, खड़ी बोली के सर्वप्रथम अमीर खुसरो, जिसे तूतीय हिंद कहते हैं, जिसे हिंद का तोता तूतीय हिंद कह देते हैं। 21 का उत्तर डी, 22 का उत्तर बी, 23 और 24 का उत्तर दो, 23 और 24। पृथ्वीराज रासो किल का किस काल की रचना है? पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? इसी में साथी परमाल रासो, इसी में परमाल रासो, इसी में बीसल देव रासो, इसी काल में बीसल देव रासो रची गई। बीसल देव रासो बताइए, परमाल रासो, बीसल देव रासो। ये साथी आदिकाल, जिसको रामचंद्र शुक्ल जी ने वीर गाथा काल भी कहा है, ये आदिकाल अथवा वीर गाथा काल की रचनाएं बीसल देव रासो नरपति नालह की और परमाल रासो जगनिक की रचना है। परमाल रासो जगनिक की रचना है। विद्यापति की पदावली, विद्यापति जिन्हें मैथिल कोकिल भी कहा जाता है, जिन्हें मैथिल कोकिल भी कहा जाता है, अभिनव जयदेव भी कहा जाता है। इन्होंने अवहट्ट में भी दो रचनाएं रची हैं। अवहट्ट में याद रखिएगा, इन्होंने कीर्तिलता कीर्ति पताका की रचना की है। कीर्तिलता कीर्ति पताका की रचना की है। कीर्तिलता कीर्ति पताका की रचना। और पदावली इनकी किसमें? मैथिली में। पदावली किसमें? मैथिली में। पदावली किसमें? मैथिली में। तेईस का ए, चौबीस का डी। पच्चीस छब्बीस का उत्तर दो। पच्चीस छब्बीस का उत्तर दो। आदि काल को वीरगाथा काल किसने कहा? आदि काल को वीरगाथा काल किसने कहा है? आदि काल को वीरगाथा काल किसने कहा है? देखिए जॉर्ज ग्रियर्सन करके एक व्यक्ति हुए, आपको याद हो। जॉर्ज ग्रियर्सन ने इस समय को चारण काल कहा, चारण काल कहा। राहुल सांकृत्यायन जी ने इसे सिद्ध सामंत काल कहा, सिद्ध सामंत काल कहा है। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने इसे बीजवपन काल कहा है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इस समय को आदि काल कहा है, जबकि रामचंद्र शुक्ल जी ने इसे वीरगाथा काल कहा है। रामचंद्र शुक्ल जी ने वीरगाथा काल। पद्मावत के रचयिता बताइए। इसी में साथी नागमती वियोग भी है, इसी में नागमती वियोग भी है। पद्मावती अवधि में रची गई। पद्मावती, अखरावट, आखिरी कलाम, कन्हावत, ये सब किसकी रचना है? ये सब किसकी रचना है? याद रखिएगा मलिक मोहम्मद जायसी, ये प्रेमाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं। प्रेमाश्रयी शाखा के ये प्रतिनिधि कवि हैं। प्रेमाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि। <coughs> 25 का उत्तर सी, 26 का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है। 27 28 भगवान श्री कृष्ण जी से संबंधित प्रथम और प्रधान ग्रंथ कौन सा है? दिमाग लगा के सोचो, इन चारों में सबसे पहले कौन सा आया होगा? इन चारों में सबसे पहले कौन सा? महाभारत में 18 पर्व होते, महाभारत के छठवें पर्व भीष्म पर्व में जब महाभारत का कुरुक्षेत्र का युद्ध शुरू हो रहा था, तब भगवान श्री कृष्ण जी ने अपना विराट स्वरूप दिखाकर अर्जुन को गीता उपदेश दिया था। तो वही जो भगवत गीता है, यह कृष्ण भक्ति का पहला और प्रधान ग्रंथ है। कृष्ण भक्ति का पहला और प्रधान ग्रंथ है। कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास, ये कौन से काल के कवि हैं? देखिए रीति काल के हो जाते हैं सेनापति, बिहारी, पद्माकर इत्यादि, कवि बिहारी इत्यादि। आधुनिक काल के भारतेंदु, ये सारे के सारे। आदि काल के भी आपने देखा चंद्रबरदई, पृथ्वीराज रासो इत्यादि। पृथ्वीराज रासो, आदिकाल चंद्रबरदई की रचना। ये भक्ति काल के कवि हैं। इन्होंने भक्ति संबंधी साहित्य लिखा है। इन्होंने कौन सा साहित्य लिखा है? भक्ति संबंधी साहित्य लिखा है। बीच बीच में परेशानियों परेशान मत होना। तो 27 का उत्तर है, 28 का उत्तर भी आपका बिल्कुल सही है। 29 और 30 का उत्तर दीजिए, 29 और 30 का उत्तर दीजिए। साथियों एक बार फिर से सोच लो सब लोग, एक बार अपने परिवार को एक बार मन में ले लो, कि आज भी शेयर करना है, आज भी अपने परिवार को मजबूती प्रदान करनी है, क्योंकि ये दिन बार बार नहीं लौटेंगे, लेकिन यादें हमेशा रहेंगी कि तुमने किस तरह से साथ निभाया। तो एक बार फिर से सब लोग क्लास के लिंक को खींचकर शेयर कर दो। दो घंटे की क्लास है मात्र, डेढ़ सौ क्वेश्चन स्पीड सही है, पूरा रिवाइज करा दूंगा। देखिए मृगावती कुतुबन की है, ये साथी सूफी काव्य है। पदावली, पदावली किसकी है? ये जिनको मैथिल कोकिल कहा जाता है, जिनको मैथिल कोकिल विद्यापति की मैथिली भाषा में। बीजक, बीजक कबीरदास जी, बीजक का संकलन किसने किया? धर्मदास जी ने इसका संकलन किया था। साखी सबद रमेनी सूरसागर सूरदास जी की। तो उनतीस का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है, उनतीस का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है। कबीर जी के प्रमुख शिष्य कौन थे? इनमें से कबीरदास जी के प्रमुख शिष्य कौन थे? इनमें से साथी कबीरदास जी के प्रमुख शिष्य, कबीरदास जी के प्रमुख शिष्य कौन थे? याद रखिएगा संत रैदास जी, संत रविदास जी। कबीर नहीं, सॉरी, कबीर जी के संत रैदास जी नहीं थे। सुनिए, कबीर जी खुद रामानंद जी के शिष्य थे। देखिए इस समय एक चीज ध्यान दीजिएगा, मेरे ध्यान से उतरी। कबीरदास जी खुद रामानंद जी के शिष्य थे, खुद रामानंद जी के शिष्य थे, रामानंद जी के शिष्य। रवि रैदास जी की शिष्या, रैदास जी की शिष्या जो थी वो थी क्या नाम है? मीराबाई। रैदास जी की शिष्या कौन थी? मीराबाई। रैदास जी की शिष्या कौन थी? मीराबाई जी थी। रैदास जी की, चलिए रामानंद जी के शिष्य हो गए, रामानंद जी के शिष्य। रामानंद जी को क्या कहा जाता है? अब भक्ति को उत्तर भारत में लाने का श्रेय, भक्ति को उत्तर भारत में लाने का श्रेय, भक्ति को उत्तर भारत में लाने का श्रेय, लाने का श्रेय। तुलसीदास जी के, तुलसीदास जी के गुरु बताइए, तुलसीदास जी के गुरु सूरदास जी के वल्लभाचार्य हो जाते हैं। दादू दयाल हरडेवानी, दादू दयाल क्या हो जाती है? हरडेवानी। ये मैंने ये दिमाग में लगा लिया कि भाई इसमें से कौन सा, तो यहां पर जब भी ऐसा आ जाए कि कबीरदास जी के कौन थे शिष्य की बात आए, तो याद रखिएगा धर्मदास जी, धर्मदास जी, क्योंकि अभी तो आपने देखा बीजक का संकलन तो धर्मदास जी ने किया था ना, थोड़ा सा दिमाग लगाते, क्वेश्चन तो तुम्हारा सामने ही था। आज बहुत दिक्कत कर रहा कैमरा। ये धर्मदास जी ने बीजक का संकलन किया भी तो बताया था, तो शिष्य भी तो इनके यही होंगे, शिष्य भी तो इनके यही होंगे। तुलसीदास जी के गुरु नरहरि दास जी थे, तुलसीदास जी के गुरु नरहरि दास थे। उनतीस का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है, उनतीस का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है, तीस का उत्तर भी आपका बिल्कुल सही है।
इकतीस बत्तीस पर आ जाते हैं। विनय पत्रिका की भाषा, विनय पत्रिका की भाषा, विनय पत्रिका की भाषा बताइए। देखिए, कवितावली, दोहावली, कवितावली, दोहावली, श्री कृष्ण गीतावली, श्री कृष्ण गीतावली, वैराग्य संदीपनी, वैराग्य संदीपनी, विनय पत्रिका, ये जितने भी ग्रंथ हैं ये गोस्वामी तुलसीदास जी के द्वारा, ये गोस्वामी तुलसीदास जी के द्वारा ब्रज भाषा में लिखे गई, ब्रज भाषा में। जबकि गोस्वामी जी ने रामचरितमानस की भाषा, रामलला नेचू, रामचरितमानस, जानकी मंगल, इन सब में साथी अच्छे से याद रखेगा, पार्वती मंगल, इन सब की रचना अवधि में की है। तो विनय पत्रिका की भाषा क्या है? <coughs> ब्रज भाषा विनय पत्रिका की है। रामचरितमानस के रचयिता, रामचरितमानस के रचयिता, देखिए नरसी जी का मायरा, नरसी जी का मायरा, इसके रचनाकार मीराबाई, सूरदास जी सूरसागर, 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 गोस्वामी तुलसीदास जी ने, गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की रचना। इकतीस का ए, बत्तीस का ए, तैतीस चौंतीस का उत्तर दो, तैतीस चौंतीस का उत्तर दीजिए। तुलसीदास जी का जन्म कहां पर हुआ था? तुलसीदास जी का जन्म कहां पर हुआ था? गोस्वामी तुलसीदास जी का। इनमें से कौन सी कृति कवि सूरदास जी की नहीं है? इनमें से कौन सी साथी कवि सूरदास जी की नहीं है? देखिए तुलसीदास जी के ऊपर जो अमृतलाल नागर जी हैं, अमृतलाल नागर, अमृतलाल नागर, इन्होंने तुलसीदास जी के ऊपर एक उपन्यास लिखा मानस का हंस। कौन सा मानस का हंस? इन्होंने सूरदास जी के ऊपर एक उपन्यास लिखा खंजन नयन, खंजन नयन, खंजन नयन। राजापुर में जन्म हुआ था तुलसीदास जी के गुरु नरहरिदास, राजापुर में जन्म। और कीर्ति कवि सूरदास जी की साहित्य लहरी है सूरसारावली, सूरसागर, सुंदर विलास, यह कवि सुंदरदास की कृति है, सुंदर विलास सुंदरदास की। तैतीस का सी, चौंतीस का डी, पैंतीस छत्तीस का उत्तर दो, पैंतीस छत्तीस का उत्तर दो, पैंतीस छत्तीस, दो घंटे चलेगी ये क्लास और पूरी क्लास लिए बिना मत जाना, पूरा रिवीजन हो जाएगा। सूरदास, नंददास आदि अष्ट छाप के कवियों में कृष्ण काव्य की रचना किस भाषा में की? कृष्ण काव्य की रचना इन्होंने साथी किस भाषा में की है? कृष्ण काव्य की रचना इन्होंने किस भाषा में की है? बिल्कुल सही, इन्होंने किस भाषा में की है? सूरदास, परमानंद दास, कुंभनदास, कृष्णदास। सूरदास, परमानंद दास, कुंभन दास, कृष्ण दास, ये सब वल्लभाचार्य जी के शिष्य थे। जबकि छीत स्वामी, गोविंद स्वामी, चतुर्भुज दास, नंददास, नंददास, छीत स्वामी, गोविंद स्वामी, चतुर्भुज दास, ये सब किसमें हैं? ये विट्ठलनाथ। कुल मिला के आठ हो गए अष्टछाप। सूरदास, परमानंद दास, कुंभनदास सबसे बड़े थे, कृष्णदास, नंददास, छीत स्वामी, गोविंद स्वामी, चतुर्भुज दास। इन्होंने ब्रज भाषा को, ब्रज भाषा को अपने काव्य ग्रंथों का आधार बनाया था। सूरदास जी के गुरु रामानंद जी कबीर के गुरु, रामानंद जी कबीर के गुरु, रामानंद जी कबीरदास जी के गुरु। रामानंद जी को उत्तर भारत में, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन को लाने का श्रेय दिया जाता है। मैं फिर से कह रहा हूं, जिसकी थ्योरी तैयार नहीं है वो पांच घंटे वाली मैराथन ले लेना, उसके बाद में इस क्लास का फायदा मिलेगा, और जो बिल्कुल इसी को रट के जाना चाहे उससे भी मिलेगा। तो सूरदास जी के गुरु कौन थे? वल्लभाचार्य जी, वल्लभाचार्य जी। पैंतीस का उत्तर भी, छत्तीस का उत्तर सी आपका बिल्कुल सही है। सैंतीस अड़तीस, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, ये किनकी पंक्तियां हैं? और प्रेम वाटिका के रचनाकार बताइए, प्रेम वाटिका ग्रंथ के रचनाकार बताइए, प्रेम वाटिका ग्रंथ के रचनाकार बताइए सभी लोग। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, ये मीराबाई जी की पंक्तियां हैं। ये किन की पंक्तियां? मीराबाई जी की। प्रेम वाटिका ये रसखान की है। प्रेम वाटिका किसकी है? रसखान की। प्रेम वाटिका रसखान, कालिदास, अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूतम, रघु रघुवंशम, ऋतु संहारम इत्यादि। सैंतीस का उत्तर भी, अड़तीस का उत्तर है आपका बिल्कुल सही है। उनतालीस चालीस, कृष्ण गीतावली किसकी रचना है? कृष्ण गीतावली किसकी रचना है? और बादशाह शाहजहां ने किस कवि को महाकवि राय की उपाधि दी? शाहजहां ने किसको महाकवि राय की उपाधि दी? बहुत बढ़िया साथियों, कि हौसला कर ही लिया है ऊंची उड़ान का, तो आज फिर से फिजूल है देखना कद आसमान का। कृष्ण गीतावली, कृष्ण गीतावली, दोहावली, विनय पत्रिका, ये सभी अगर गीतावली, कृष्ण कवितावली, दोहावली इस प्रकार से वली आ जाए तो याद रखिएगा ये तुलसीदास जी की रचना है ब्रज भाषा में। ये तुलसीदास जी की रचना है ब्रज भाषा में। शाहजहां ने सुंदरदास को, किसे सुंदरदास? जिन्होंने सुंदर विलास की रचना की है, जिन्होंने सुंदर विलास पुस्तक की रचना की है। उनतालीस का बी, चालीस का डी, इकतालीस का आपको सुमेलित करना है। अच्छा क्वेश्चन है, भागना मत, इजी है। सत्यार्थ प्रकाश किसने लिखा? रामचरितमानस, सूरसागर, भक्तमाल। ये बताइए क्या नाभादास अष्ट छाप में आते हैं? क्या नाभादास अष्ट छाप के कवि हैं? यस या नो करके बताइए, क्या नाभादास अष्ट छाप के कवि हैं?
क्या नाभादास अष्ट छाप के कवि हैं? कि राहें जहां तक जाएंगी राहगीर वहां तक जाएगा ये दरिया से। ये जो लाइन है ना एकदम अंदर से ऐसे कर देती है मुर्दे को भी जिंदा, कि लगे कि कुछ कर गुजरो। कि राहें जहां तक जाएंगी राहगीर वहां तक जाएगा, ये दरिया से क्यों पूछ रहे ये नीर कहां तक जाएगा। रे खींच धनु की डोर निशाना साधो अपनी मंजिल का, और बाकी बाद में देखेंगे ये तीर कहां तक जाएगा। सत्यार्थ प्रकाश दयानंद सरस्वती, रामचरितमानस गोस्वामी तुलसीदास जी, सूरसागर सूरदास जी, भक्तमाल नागादास नाभादास जी, और ये अष्ट छाप के कवि नहीं है, ये अष्ट छाप के कवि नहीं है। ठीक है भैया, तो सीडीबीए किसमें है? सीडीबीए किसमें है? सीडीबीए किसमें है? इकतालीस का उत्तर सी आपका बिल्कुल सही है। बयालीस तैतालीस, बयालीस तैतालीस, ये बताइए प्रेम चिंगारी, प्रेम चिंगारी किसकी रचना है? प्रेम चिंगारी किसकी रचना? प्रेम चिंगारी किसकी रचना है? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। <coughs> गला इतना छिला पड़ा है बहुत ज्यादा, खांसी आते ऐसा लगता है किसी ने चाकू मार रहा हो कोई। ज्ञानदीप किसकी रचना है? देखिए साथी, छत्रसाल दशक, शिवराज भूषण, शिवा बावनी। ज्ञानदीप शेख नबी की रचना है। प्रेम चिंगारी नजफ अली की रचना है। प्रेम चिंगारी नजफ अली, प्रेम वाटिका रसखान, प्रेम वाटिका रसखान। चंदायन जिसको लोर कहा भी कहा जाता है, यह किसकी रचना है? देखिए मलिक मोहम्मद जायसी, पद्मावत, पद्मावती अवधि भाषा में। मंझन मधु मालती, मंझन मधु मालती, कुतुबन मृगावती, कुतुबन की रचना कौन सी है? मृगावती। मुल्ला दाऊद, यह मुल्ला दाऊद की रचना है। चंदायन या लोर कहा, यह सूफी काव्य है, मुल्ला दाऊद की रचना है। बयालीस का सी, तैतालीस का डी, चौवालीस पैंतालीस का उत्तर दो, चौवालीस पैंतालीस का उत्तर दो। सब लोग उत्तर देना बच्चा। रचनाकार और रचना का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? मैं फिर से कह रहा हूं, जो अभी भी बच रहा है, जिसने वो पांच घंटे वाली नहीं ली है, डबल स्पीड पर ले लो, दो घंटे में बहुत फायदा करेगी। और उसका टेलीग्राम पे पीडीएफ था, उसमें से देखते रहना, उतारने की जरूरत नहीं है। रचनाकार और रचना का कौन सा जोड़ा गलत है? और नानक किस काव्य धारा के कवि हैं? गुरु नानक देव जी किस काव्य धारा के कवि हैं? सिखों के प्रथम गुरु गुरु नानक देव जी, याद रखिएगा, तुलसी, तुलसीदास जी रामचरितमानस, कुतुबन मृगावती, मलिक मोहम्मद जायसी पद्मावत। अभी मैंने बताया चित्रावली उस्मान चाचा की है। चित्रावली किसकी? उस्मान चाचा की। और मंझन किसकी है? मधुमालती। मंझन की पुस्तक क्या है? मधुमालती। ईश्वर दास की सत्यवती कथा, ईश्वर दास की सत्यवती कथा, ईश्वर दास की कौन सी हो जाती है भैया? सत्यवती कथा हो जाती है। लाल दास की अवध विलास, नजफ अली की प्रेम चिंगारी, चित्रावली उस्मान चाचा की, मृगावती कुतुबन की, मंझन की मधुमालती। चौवालीस का उत्तर डी गलत था। नानक देव जी संत काव्य धारा के कवि थे, निर्गुण संत काव्य धारा के कवि थे, या आप ये भी कह सकते हो ज्ञानश्री काव्य धारा के कवि थे। चौवालीस का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है। पैंतालीस का उत्तर है आपका बिल्कुल सही है। छियालीस सैंतालीस, रत्नावली किनकी पत्नी थी? रत्नावली निम्नलिखित में से किस कवि की पत्नी का नाम था? और केशव दास जी द्वारा रचित आध्यात्मिक ग्रंथ का नाम बताओ। इन चारों में से कौन सा उनका आध्यात्मिक था? चारों इन्हीं के हैं। विज्ञान गीता, रसिक प्रिया, रामचंद्रिका, कवि प्रिया, जहांगीर जसचंद्रिका। केशव दास जी कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है। केशव दास जी को कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है, कठिन काव्य का प्रेत। इन्होंने कहा था भूषण बिन्ना सोहत, इन्होंने कहा था भूषण बिन्ना सोहत, कविता बनीता मित, कविता बनीता मित। इन्होंने अलंकार की वो बताते हुए कि कविता बनीता मित भूषण बिना न सोहत, कवि केशवदास जी। रत्नावली गोस्वामी तुलसीदास जी की पत्नी थी, रत्नावली गोस्वामी तुलसीदास जी की। और केशव दास जी का जो ग्रंथ विज्ञान गीता है यह अध्यात्म से संबंधित है। रामचंद्रिका आप रामचंद्रिका समझ लोगे, लेकिन साथ ही जो आध्यात्मिक से संबंधित ग्रंथ है वो विज्ञान गीता है। बाकी रामचंद्रिका, कवि प्रिया, रसिक प्रिया, ये भी इनके अच्छे से याद रखेगा। विज्ञान गीता भी नहीं कहा है, रामचंद्रिका भी नहीं कहा है, राम जी की कहानी, परंतु विज्ञान गीता आध्यात्मिक है। छियालीस का सी, सैंतालीस का बी, अड़तालीस उनचास, अड़तालीस उनचास, शिवा बावनी के रचयिता बताइए। छत्रसाल दशक, छत्रसाल दशक, शिवा बावनी, शिवराज भूषण, शिवा बावनी, शिवराज भूषण, इनके रचयिता बताइए सभी लोग। <coughs> मम्मी अरे मम्मी, <coughs> सभी एक बार शेयर करके चालीस तो पार कर दो बच्चा। एक बार सब लोग मिलकर अपने भाई के लिए एक बार खींच कर लेकर चलो। आज चालीस तो पार होने चाहिए। बहुत शाबाश। गर्म पानी दे दे भाई।
बहुत बढ़िया, शिवा बावनी, शिवा बावनी, ये शिवराज भूषण, शिवा बावनी, शिवराज भूषण, छत्रसाल दशक, छत्रसाल दशक। देखिए किस कवि को कहा जाता है, वो कम शब्दों में ज्यादा देते थे, कम शब्दों में अधिक अर्थ, इसीलिए इनको गागर का, गागर में सागर भरने वाला कवि भी कहा जाता है। याद रखिएगा कवि बिहारी जी, ये रीति काल के कवि हैं, ये रीति काल के कवि हैं। कैसे कवि हैं? रीति काल के कवि हैं कवि बिहारी जी। बिहारी सतसई इनकी रचना है, बिहारी सतसई इनकी रचना है। 48 का उत्तर बी, उनचास का उत्तर सी, उनचास का उत्तर सी। 50 और इक्यावन का उत्तर दो, 50 और इक्यावन का उत्तर दो। दो घंटे की क्लास है 10 बजे तक, उसके बाद में current affair special with static GK, देश राजधानी मुद्रा संगठन, ये सब कुछ। कौन सा कवि रीतिकाल का नहीं है? कौन सा कवि रीतिकाल का नहीं है? कौन सा कवि? देखिए रीतिकाल के तीन प्रकार के कवि हुए, रीतिबद्ध, एक हुए साथी रीति सिद्ध जैसे कवि बिहारी जी, एक हुए रीति मुक्त जैसे घनानंद आलम बोला, आ, घनानंद आलम बोधा ठाकुर, घनानंद आलम बोधा ठाकुर, घनानंद आलम बोधा ठाकुर, कवि बिहारी जी। बाकी देव, सेनापति, वृंद, ये सब किसमें आ जाते हैं? रीतिबद्ध। कौन सा कवि रीतिकाल का नहीं है? बिहारी जी भी है, घनानंद जी भी है, केशव दास भी है। जयशंकर प्रसाद ये आधुनिक काल में छायावादी कवि हैं, आधुनिक काल में छायावादी कवि। 50 का सी आपका बिल्कुल सही है। कनुप्रिया के लेखक बताइए। अंधा युग ये गीति नाटक है, गीत रूप में लिखा गया नाटक, ठीक है भैया, पद्य रूप में लिखा गया नाटक, गीति नाटक है। कनुप्रिया, सात गीत वर्ष, सपना अभी भी, सपना अभी भी, इसके लिए इनको व्यास सम्मान मिला। इसके लिए सूरज का सातवां घोड़ा, पिछली बार भी आया था ये क्वेश्चन, सूरज का सातवां घोड़ा, सूरज का सातवां घोड़ा, गुनाहों का देवता, गुनाहों का देवता, गुनाहों का देवता, ये सब किसकी रचना है? ये धर्मवीर भारती जी की है। कनुप्रिया भी किसकी रचना है? धर्मवीर भारती। भगवती चरण वर्मा, भूले बिसरे चित्र, भूले बिसरे चित्र, भूले बिसरे चित्र, टेढ़े मेढ़े रास्ते, चित्रलेखा, रांगे राघव, चीवर कब तक पुकारूं मुर्दों का टीला, चीवर कब तक पुकारूं मुर्दों का टीला, चीवर कब तक पुकारूं मुर्दों का टीला, और नागार्जुन खिचड़ी विप्लव देखा हमने। 50 का सी, इक्यावन का ए, 50 का सी, इक्यावन का ए। बावन तिरपन का उत्तर बताओ, बावन तिरपन का। हिंदी साहित्य का आधुनिक युग यह सामान्यतः कब से माना जाता है? हिंदी साहित्य का इतिहास यह रामचंद्र शुक्ल जी की सबसे प्रामाणिक रचना है।
का 1050 से 1350 तक ये हो जाता है आदि काल। 1350 से 1650 तक पूर्व मध्यकाल या भक्ति काल। फिर 1650 से 1850 तक श्रृंगार काल, अंधकार काल, कला काल, या जिसे हम लोग रीति काल कहते हैं, रीति काल। उसके बाद में 1850 से अब तक ये आधुनिक काल। आधुनिक काल में भारतेंदु युग ये 1850 से 1900 तक। फिर साथ ही द्विवेदी युग, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के नाम पर 1900 से 1918 तक। फिर आ जाता है छायावाद 1918 से 1936 तक, और उसके बाद में आ जाता है आपका प्रगतिवाद। तो हिंदी साहित्य का आधुनिक काल यह 1850 से माना जाता है, 1850। <coughs> उद्धव शतक के रचयिता, उद्धव शतक के रचयिता जगन्नाथ दास रत्नाकर, उद्धव शतक के रचयिता जगन्नाथ दास रत्नाकर। बावन का उत्तर है आपका बिल्कुल सही है। तिरपन का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है। चौवन पचपन का उत्तर दो, चौवन पचपन का उत्तर दो सभी लोग। आवाज नहीं आ रही तुम्हारी, कानों में आवाज नहीं गूंज रही। इस लिंक को एक बार शेयर करके आओ सब लोग, व्हाट्सएप जहां भी देख रहे हो। खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य, खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य, मोस्ट इंपोर्टेंट, मोस्ट इंपोर्टेंट, खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य। जो कृषि की क्लास हुई हो या मैं कोई भी क्लास लिया हूं या कल हिंदी वाली आरओ आरओ में धुएं उठा दिए तुम लोगों ने। तुम आरओ एरो का पेपर देखोगे तो मजा आ जाएगा देख के। तुम्हारे पेपर में भी मतलब यह साबित करता है कि कंटेंट वो स्टैंडर्ड है। खड़ी बोली का याद रखिएगा प्रिय प्रवास, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। अंचल, अंचल किस साहित्यकार का उपनाम है? अंचल रामेश्वर शुक्ल अंचल, रामेश्वर बालकृष्ण शर्मा नवीन, बालकृष्ण शर्मा नवीन, नाथूराम शर्मा शंकर, हरिवंश राय बच्चन। याद रखिएगा अंचल रामेश्वर शुक्ल जी का है। चौवन का सी, पचपन का डी, चौवन का सी, पचपन का डी। छप्पन सत्तावन का उत्तर दो, छप्पन सत्तावन। प्रेम सागर किसकी रचना है? प्रेम सागर किसकी रचना है? यह भी खड़ी बोली की प्रारंभिक, याद रखिएगा ये दोनों लल्लू लाल और सदल मिश्र, ये फोर्ट विलियम कॉलेज में भाषा मुंशी थे, फोर्ट विलियम कॉलेज में भाषा मुंशी थे, फोर्ट विलियम कॉलेज में भाषा मुंशी। सदा सुख लाल नियाज सुख सागर, सदल मिश्र नासी के तोपाख्यान, नासी केतोपाख्यान, ये चारों खड़ी बोली। रानी केतकी की कहानी, बहुत ज्यादा रानी केतकी की कहानी, रानी केतकी की कहानी। सदा सुखलाल नियाज सुख सागर, सुख सागर याद रखिएगा, प्रेम में आदमी लल्लू हो जाता है। लल्लू लाल की रचना क्या है? प्रेम सागर। हवा में हस्ताक्षर किसकी रचना है? हवा में हस्ताक्षर कैलाश वाजपेयी, हवा में हस्ताक्षर कैलाश वाजपेयी। निर्मल वर्मा परिंदे, निर्मल वर्मा परिंदे। हवा में हस्ताक्षर कैलाश वाजपेयी, हवा में हस्ताक्षर कैलाश वाजपेयी, हवा में हस्ताक्षर। तो छप्पन का उत्तर है आपका बिल्कुल सही है, सत्तावन का उत्तर है आपका बिल्कुल सही है। अट्ठावन उनसठ, अट्ठावन उनसठ। अंधा युग किसकी रचना है? नागार्जुन जी का वास्तविक नाम क्या था? नागार्जुन जी का वास्तविक नाम क्या था? अंधा युग गीति नाटक है, गीत के रूप में लिखा गया नाटक। अंधा युग, कनुप्रिया, सात गीत वर, सपना अभी भी, ठंडा लोहा, उसके बाद में गुनाहों का देवता, सूरज का सातवां घोड़ा, ये सब किसकी रचना है? ये सब किसकी रचना है? नागार्जुन, बलचनामा, रतिनाथ की चाची, बलचनामा रतिनाथ की चाची, खिचड़ी विप्लव देखा हमने, खिचड़ी विप्लव देखा हमने। इनको, इनको मैथिली के लिए, इनको विप्लव, खिचड़ी विप्लव देखा हमने, इनको याद रखेगा मैथिली के लिए कौन सा मिला है? मैथिली के लिए साहित्य अकादमी। अंधा युग धर्मवीर भारती, अंधा युग धर्मवीर भारती, धर्मयुग इनका एक अखबार भी था, संपादक थे। वैद्यनाथ मिश्र, नागार्जुन जी का नाम वैद्यनाथ या वैद्य दंत था, दंत नहीं होगा, वैद्यनाथ मिश्र। अट्ठावन का भी, उनसठ का ये आपका बिल्कुल सही है। साठ इकसठ पर आ जाते हैं। हिंदी साहित्य की भूमिका ये किसने लिखा? हिंदी साहित्य की भूमिका ये इतिहास से संबंधित ग्रंथ किसने लिखा? ये इतिहास से संबंधित ग्रंथ किसने लिखा? जैसे गणपति चंद्रगुप्त ने हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास, रामकुमार वर्मा जी ने हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, हिंदी साहित्य के इतिहास सबसे प्रमाणिक ग्रंथ ये रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का इतिहास सबसे प्रमाणिक। हिंदी साहित्य की भूमिका ये हजारी प्रसाद द्विवेदी, हिंदी साहित्य की भूमिका ये हजारी प्रसाद द्विवेदी, हिंदी साहित्य की भूमिका। साथियों एक बार सब लोग शेयर कर दोगे तो पांच हजार की कमी है चालीस हजार में। एक बार खींचकर शेयर मारो सब लोग अपने बड़े भाई के लिए। एक बार तो यहां तक मजा आ रहा है, एक घंटे की क्लास और है, भागना मत। यहां तक मजा आ रहा है तो सब लोग लिख दो यस सर मजा आ रहा है पूरा। रिवीजन सा होता चल रहा है, रिवीजन सा, क्योंकि थ्योरी में पांच घंटे की मैराथन में करा चुका हूं साहित्य की, और साहित्य वहीं से आएगा। ये तो मैं आपको अब क्वेश्चंस करा रहा हूं। अच्छा मैं कहता हूं शेयर कर दो, है, कैमरा भी हिल जाता पूरा अंदर तक, बोले क्या हो रहा है। <coughs> शाबाश बच्चा, चालीस टच करा दो, बहुत शाबाश, बहुत शाबाश, बहुत शाबाश। चलिए, हिंदी साहित्य की भूमिका, आधुनिक हिंदी गद्य का जन्मदाता, जिन्होंने हिंदी गद्य लिखना शुरू किया, नाटक जैसे अंधेर नगरी, नील देवी इत्यादि। आधुनिक हिंदी गद्य, आधुनिक की बात चल रही है, आधुनिक की बात चल रही है, याद रखिएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी आधुनिक हिंदी गद्य का जन्मदाता, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी। इसलिए तो आधुनिक युग को कहते हैं क्योंकि गद्य युग, आधुनिक युग मतलब गद्य युग। साठ का उत्तर सी, इकसठ का उत्तर बी, इकसठ का उत्तर बी, बासठ तिरसठ का उत्तर दो, बासठ तिरसठ का उत्तर दो। किसे राष्ट्र कवि कहा गया? देखिए राष्ट्र कवि की जो उपाधि है, राष्ट्र कवि की उपाधि, ये जो राष्ट्र कवि की उपाधि है ये गांधी जी द्वारा दी गई, महात्मा गांधी जी द्वारा, महात्मा गांधी जी द्वारा। किस पुस्तक के लिए? इनकी पुस्तक थी भारत भारती। इनकी कौन सी पुस्तक थी भैया? सर भारत भारती पुस्तक थी। कौन सी पुस्तक? भारत भारती। ये क्रांतिकारियों के लिए बहुत प्रिय पुस्तक थी। राष्ट्र कवि की उपाधि मैथिली शरणगुप्त, राष्ट्र कवि की उपाधि मैथिली शरणगुप्त। श्रीकांत वर्मा का मगध, मगध। बासठ का उत्तर भी, अज्ञेय जी को कठिन गद्य का प्रेत कहा जाता है, अज्ञेय जी को कठिन गद्य का प्रेत कहा जाता है। रश्मि रथी के रचयिता बताइए, रश्मि रथी के रचयिता, रश्मि रथी कुरुक्षेत्र हुंकार, रश्मि रथी कुरुक्षेत्र हुंकार, हुंकार। उर्वशी इसके लिए ज्ञानपीठ, संस्कृति के चार अध्याय, संस्कृति के चार अध्याय, अर्धनारीश्वर निबंध, इन सब के रचयिता कौन है? रामधारी सिंह दिनकर जी, रामधारी सिंह दिनकर जी। बासठ का उत्तर भी, तिरसठ का उत्तर ए, बासठ का भी, तिरसठ का ए। चौसठ का उत्तर दीजिए। जयद्रथवध किसकी रचना है? नहुस, जयद्रथवध, जय भारत, अनघ, तिलोत्तमा चरणदास, अनघ तिलोत्तमा चरणदास, अनघ तिलोत्तमा चरणदास, ये किसकी रचना है? भारत भारती, भारत भारती रंग में भंग, रंग में भंग, ये सब किसकी रचना है? जयद्रथवध किसकी रचना है? जयशंकर प्रसाद। याद रखिएगा कंकाल तितली रावती, रावती अधूरा उपन्यास है, कंकाल तितली रावती।
सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, गीतिका परिमल अनामिका, गीतिका परिमल अणिमा अनामिका, अणिमा अनामिका, अनामिका, याद रखना। चाबुक इनका निबंध, पंतहार इनका उपन्यास है। जयद्रथ वध किसकी रचना है? यह मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है। यह किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है। चौसठ का भी। पैंसठ छियासठ का उत्तर दो, पैंसठ छियासठ का उत्तर दो, पैंसठ छियासठ का उत्तर दो। इनमें से मैथिली शरण गुप्त जी की रचना कौन सी नहीं है? साकेत, प्रिय प्रवास, भारत भारती रंग में भंग, यशोधरा भी है, महात्मा गौतम बुद्ध जी के पत्नी के वियोग के ऊपर, जिसमें हे हाय सखी वो मुझसे कहकर जाते, अबला तेरी यही कहानी, आंचल में दूध आंखों में पानी, ये सब इसी पंक्तियां इसी से हैं। साकेत, ये साथी उर्मिला, लक्ष्मण जी की पत्नी उर्मिला के वियोग की कहानी है। कौन सी नहीं है? साकेत है, भारत भारती, यशोधरा, रंग में भंग, प्रिय प्रवास, ये साथी अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना है। हल्दी घाटी के रचनाकार बताइए, हल्दी घाटी ग्रंथ के रचनाकार बताइए, हल्दी घाटी के। एक घंटा और है, केवल दो घंटे की है, लंबी नहीं है, भागना मत। श्याम नारायण पांडे, भागना मत, वादा करो कि सर मां सरस्वती की कसम खा के वादा कर रहे हैं, पूरी दो घंटे की क्लास लेकर जाएंगे। जो बच्चे कल की क्लास में रात तक रुके थे ना, बहुत कुछ लेकर गए, और जो सो गए उन्होंने खो दिया। पैंसठ का उत्तर बी, छियासठ का उत्तर सी, सड़सठ का उत्तर बताओ। वैदेही वनवास, वैदेही वनवास, ठेठ हिंदी का ठाठ, ठेठ हिंदी का ठाठ, वैदेही वनवास, अधखिला फूल, वैदेही वनवास, अधखिला फूल, अधखिला फूल, ये सब किसकी रचना है? ये सब साथी किसकी रचना है? वैदेही वनवास, ये सब किसकी रचना है? याद रखिएगा, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, ये प्रिय प्रवास वाले, प्रिय प्रवास वाले, प्रिय प्रवास वाले, कुरुक्षेत्र, हुंकार, रश्मिरथी, ये सब रामधारी सिंह दिनकर। सड़सठ का उत्तर है आपका बिल्कुल सही है। सड़सठ, अड़सठ, उनहत्तर का उत्तर दो, अड़सठ उनहत्तर का उत्तर। उर्वशी किसकी रचना है? उर्वशी किसकी रचना है?
हम्मी। उर्वशी किसकी रचना है? रामवृक्ष बेनीपुरी मिट्टी की मूर्तें, मिट्टी की मूर्तें, मिट्टी की मूर्तें। अज्ञेय जी की विपथगा कहानी संग्रह, विपथगा शेखर एक जीवनी इत्यादि। रामधारी सिंह दिनकर, इसी पुस्तक के लिए क्या मिला? 1972 का ज्ञानपीठ, 1972 का ज्ञानपीठ। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इन्हें कैसा कवि माना जाता है? मुक्त छंद का प्रयोग किया बहुत ज्यादा। सुकुल की बीवी, चाबुक चयन इनका निबंध है, चाबुक इनका निबंध है। अणिमा बेला, ये सब इनके क्या हो जाते हैं? प्रभावती अलका निरुपमा, ये इनके उपन्यास, प्रभावती अलका निरुपमा उपन्यास, चाबुक निबंध, सुकुल की बीवी कहानी संग्रह, अनामिका अणिमा बेला, ये कुकुरमुत्ता, ये सब इनके क्या हो जाते हैं? काव्य इत्यादि हो जाते हैं। कुकुरमुत्ता काव्य इत्यादि। सरोज स्मृति, सरोज स्मृति इत्यादि इनकी बहुत ही, तोड़ती पत्थर इत्यादि इनकी प्रमुख कविताएं हैं। इनको क्रांतिकारी कवि कहा जाता है, इनको क्रांतिकारी कवि कहा जाता है। अड़सठ का उत्तर बी, उनहत्तर का उत्तर ए। सत्तर इकहत्तर, सत्तर इकहत्तर मतवाला का संपादन भी किया था निराला जी ने, कुछ दिन मतवाला का संपादन भी किया था निराला जी ने, कुछ दिन मतवाला का संपादन भी किया था। कवि जयशंकर प्रसाद जी की रचना नहीं है, कवि जयशंकर प्रसाद जी की रचना नहीं है, कवि जयशंकर प्रसाद जी की रचना नहीं है। याद रखिएगा। दीपशिखा निहार इनकी पहली रचना है। नीरजा, रश्मि, सांधे गीत, सांधे गीत, गिल्लू इनकी कहानी है। अतीत के चलचित्र, गिल्लू इनकी कहानी है। अतीत के चलचित्र, अतीत के चलचित्र ये इनका संस्मरण इत्यादि है। पथ के साथी, पथ के साथी, ये सब इनका क्या है? ये दीपशिखा इत्यादि जो हैं ये महादेवी वर्मा जी के, जिनको आधुनिक मीरा कहा जाता है, महादेवी वर्मा जी की। आंसू लहर झरना कामायनी, आंसू लहर झरना कामायनी, ये जयशंकर प्रसाद जी के काव्य हैं। निम्नलिखित में से कौन सा छायावादी कवि नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा छायावादी कवि नहीं है? <coughs> निम्नलिखित में से कौन सा छायावादी कवि नहीं है? देखिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा और सुमित्रा नंदन पंत, इन चारों को छायावाद का स्तंभ कहा जाता है। कवि बिहारी जो हैं, कवि बिहारी जो हैं, ये रीति काल के कवि हैं। कवि बिहारी जी रीति काल के कवि। सत्तर का सी, इकहत्तर का डी, बहत्तर तिहत्तर का उत्तर दो, बहत्तर तिहत्तर का उत्तर दो।
बहत्तर तिहत्तर का उत्तर दो। आधुनिक युग की मीरा किसे कहा गया है? आधुनिक युग की मीरा। देखो तुम्हारा पेपर चार शिफ्ट में, पेपर बनाने वाले के पास ज्यादा ऑप्शन नहीं है कि वो सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन बनाए। जब पचास साठ शिफ्ट में होता है तब ज्यादा क्वेश्चन बनाता है अलग अलग से, तो वो मोटी मोटी चीजें पूछने की कोशिश करता है। इसलिए मैं कह रहा हूं, कहते हैं कि सफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक ने सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान ही छोड़ मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी भी हार नहीं होती। इसलिए मैं कहता हूं तुम ध्यान से पढ़ो, एक एक चीज को सोचो। जिसने थ्योरी वाली नहीं ली अभी, वो साहित्य की मैराथन ले लो, उसे चार पांच घंटे के डबल स्पीड पे ज्यादा समय नहीं लगेगा। उसे लेने के बाद में इसका फायदा है। आधुनिक युग की मीरा महादेवी वर्मा जी को कहा जाता है। लेखक और उसकी रचना का कौन सा जोड़ा गलत है? लेखक और उसकी रचना का कौन सा जोड़ा गलत है? लेखक और उसकी रचना का साथियों कौन सा जोड़ा गलत है? अशोक के फूल आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, कुटज, अशोक के फूल, ये सब इनके। संस्कृति के चार अध्याय रामधारी सिंह दिनकर। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के नाम पर ही द्विवेदी युग, इन्होंने सरस्वती पत्रिका का संपादन अठारह वर्ष किया। सर ये स्कंदगुप्त गलत है। स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, जन्मेजय का नाग यज्ञ, एक घूंट, ये सब किसकी है? ये तो जयशंकर प्रसाद जी के नाटक है। ये तो जयशंकर प्रसाद जी का नाटक है। ये किसका नाटक है? जयशंकर प्रसाद जी का। ये लक्ष्मी नारायण मिश्र का नहीं है, यही गलत था। तो बहत्तर का उत्तर भी, तिहत्तर का सी आपका बिल्कुल सही है। चौहत्तर पिछहत्तर का उत्तर दो, चौहत्तर पिछहत्तर का उत्तर। मैंने डेढ़ सौ क्वेश्चन सोच के आया था मैं, डेढ़ सौ की स्पीड है हमारी। एक घंटे में पिछहत्तर, अगले एक घंटे में पिछहत्तर, एक घंटा और बची है, पूरी क्लास देख के जाना। <coughs> कामायनी ये महाकाव्य है साथी, याद रखिएगा। इसमें कितने सर्ग है? पंद्रह। कितने सर्ग है? पंद्रह। कामायनी किसकी रचना है? कामायनी किसकी रचना है? वीणा पल्लव, वीणा पल्लव, गुंजन, गुंजन, ये सब किसकी रचना है? सुमित्रानंदन पंत जी की। निहार नीरजा, निहार नीरजा, रश्मि रत, रश्मि, रश्मि, सांध्य गीत, सांध्य गीत, ये सब किसकी है? महादेवी वर्मा। जयशंकर प्रसाद, आंसू लहर झरना कामायनी, आंसू लहर झरना कामायनी, ये बात है आंसू लहर झरना कामायनी। ये हो जाता है अणिमा, अप अणिमा, कुकुरमुत्ता बेला अनामिका, कुकुरमुत्ता बेला अनामिका। तो चौहत्तर का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है, चौहत्तर का उत्तर डी। प्रकृति का सुकुमार कवि जयशंकर प्रसाद जी को कलाधर कहा जाता है, जयशंकर प्रसाद जी को कलाधर।
महादेवी वर्मा जी को आधुनिक मीरा कहा जाता है। महादेवी वर्मा जी को आधुनिक मीरा। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को क्रांतिकारी कवि कहा जाता है। मुक्त छंद का कवि कहा जाता है। मुक्त छंद का कवि। प्रकृति का सुकुमार सुमित्रा नंदन पंत जी को प्रकृति का सुकुमार। चौहत्तर का डी, पिछहत्तर का ए। छिहत्तर सतहत्तर वीणा वादनी वर्दे, ये पंक्तियां किनकी हैं? वीणा वादनी वर्दे, ये पंक्तियां किनकी हैं? वीणा वादनी वर्दे, ये पंक्तियां। तोड़ती पत्थर, तोड़ती पत्थर, ये भी इन्हीं की कविता है। सरोज स्मृति भी इन्हीं की कविता है। सरोज स्मृति भी इन्हीं की कविता है। चाबुक इनका निबंध संग्रह, चाबुक इनका निबंध संग्रह, चाबुक इनका निबंध संग्रह। बहुत शाबाश। ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की है। वीणा वादनी वर्दे, छिहत्तर का उत्तर भी। सतहत्तर अठहत्तर बताइए, सतहत्तर अठहत्तर बताइए। नागार्जुन द्वारा रचित रचना कौन सी नहीं है? कवि नागार्जुन द्वारा रचित इनमें से कौन सी रचना नहीं है? इनमें से कौन सी रचना? पुरानी जूतियों का कोरस, तुमने कहा था बादलों को घिरते देखा है, मैं उस जनपद का कमी कवि हूं। बलचनामा रतिनाथ की चाची, बलचनामा रतिनाथ की चाची, बलचनामा रतिनाथ की चाची। खिचड़ी विप्लव देखा हमने, खिचड़ी विप्लव देखा हमने, खिचड़ी विप्लव देखा हमने। पुरानी जूतियों का कोरस, तुमने कहा था बादलों को घिरते देखा है, मैं उस जनपद का कवि हूं। त्रिलोचन शास्त्री, यह किसकी रचना है? त्रिलोचन शास्त्री की रचना है, जिनकी एक और रचना है ताप के ताए हुए दिन। इसके लिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिला, इसलिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिला, इनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिला ताप के ताए हुए दिन के लिए। तो नागार्जुन, जिनका वास्तविक नाम वैद्यनाथ मिश्र था, मैथिली के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड। इनके उपन्यास बलचनामा रतिनाथ की चाची, जबकि काव्य खिचड़ी विप्लव देखा हमने, पुरानी जूतियों का कोरस, तुमने कहा था बादलों को घिरते देखा है, मैं उस जनपद का कवि हूं, यह त्रिलोचन शास्त्री की रचना है, जिनकी एक और रचना है ताप के ताए हुए दिन। मधुशाला, मधुबाला, प्रणय पत्रिका, ये सब किसकी रचनाएं हैं? ये हरिवंश राय बच्चन जी की है। इनको दो चट्टाने के लिए, दो चट्टानों के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में साहित्य अकादमी अवार्ड मिला। उन्नीस सौ अड़सठ में साहित्य अकादमी। सतहत्तर का ए, अठहत्तर का सी आपका बिल्कुल सही है। उन्यासी अस्सी का उत्तर दो, उन्यासी अस्सी का उत्तर दीजिए, उन्यासी अस्सी का उत्तर दीजिए। बहुत बढ़िया साथी। उन्यासी अस्सी, हिंदी साहित्य के किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है? कवियों का कवि कहा जाता है, कवियों का कवि। हरिवंश राय बच्चन हालावादी कवि, हरिवंश राय बच्चन हालावादी कवि। अज्ञेय जी को कठिन गद्य का प्रेत, अज्ञेय जी को कठिन गद्य का प्रेत, कठिन गद्य का प्रेत। कविता का गांधी भवानी प्रसाद मिश्र, कविता का गांधी किसे कहा गया? भवानी प्रसाद मिश्र। बुनी हुई रस्सी इनकी रचना है, बुनी हुई रस्सी इनकी रचना है। बुनी हुई रस्सी क्या हो जाती है रचना? शमशेर बहादुर सिंह, चुका भी नहीं हूं मैं। शमशेर बहादुर सिंह, चुका भी नहीं हूं मैं। इस रचना, ये रचना के रचयिता शमशेर बहादुर सिंह भी याद रखिएगा, एक साहित्य अकादमी अवार्ड प्राप्त विजेता हैं। शमशेर बहादुर सिंह भी एक साहित्य अकादमी अवार्ड विजेता हैं, चुका भी नहीं हूं मैं। शेखर एक जीवनी, ये अज्ञेय जी द्वारा रचित उपन्यास है, अज्ञेय जी द्वारा रचित उपन्यास है। नाम में जीवनी लिख के ऐसा लगता है जैसे जीवनी हो, लेकिन ये जीवनी नहीं है, ये उपन्यास है। शेखर एक जीवनी, अच्छे से याद रखिएगा। भग्नदूत, इत्यलम, विपथगा, ये इनके काव्य संग्रह, कहानी संग्रह विपथगा, जबकि शेखर एक जीवनी ये इनका उपन्यास है। अठहत्तर का उत्तर डी, अस्सी का उत्तर सी आपका बिल्कुल सही है। अठहत्तर के बाद में उन्यासी आना चाहिए था ना, उन्यासी। चलिए भैया अस्सी इक्यासी पर आ जाते हैं, अस्सी इक्यासी पर आ जाते हैं। मैला आंचल किस विधा की रचना है, इसके लेखक बताइए। मैला आंचल देवदास के लेखक, <coughs> देवदास के लेखक बताइए, सब लोग उत्तर दीजिए। बहुत बढ़िया, पूरी क्लास लेकर जाना। अभी सत्तर क्वेश्चन और है। मैला आंचल ये उपन्यास है फणीश्वर नाथ रेणु जी द्वारा। किसके द्वारा? फणीश्वर नाथ रेणु, फणीश्वर नाथ रेणु। इनको आंचलिक उपन्यासकार कहा गया है, इनको आंचलिक उपन्यासकार कहा गया है। इनको क्या कहा गया बच्चा? आंचलिक उपन्यासकार कहा गया है। मैला आंचल एक उपन्यास है। देवदास फिल्में बन चुकी है। शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, चंद्रकांता देवकी नंदन खत्री। तो मैला आंचल उपन्यास है, देवदास के रचयिता शरत चंद्र चट्टोपाध्याय। एक और पूछ लेता है आनंद मठ, आनंद मठ बंकिम चंद्र चटर्जी या चट्टोपाध्याय, बंकिम चंद्र चटर्जी या चट्टोपाध्याय। मैलांचल उपन्यास फणीश्वर नाथ रेणु, जिनको आंचलिक उपन्यासकार कहते हैं, ये एक आंचलिक रचना है। देवदास के लेखक शरद चंद्र चटर्जी या चट्टोपाध्याय। क्या नाम था उसका देवदास की का? देवदास वाले का नाम क्या था भाई? देवदास में जो वो थी उसको पारो, पारो। अस्सी का उत्तर सी आपका बिल्कुल सही है। इक्यासी का उत्तर भी आपका बिल्कुल सही है। इक्यासी, बयासी, तिरासी, तिरासी। बेटा पारो के आगे अब वर्दी पहन के जाना, नहीं तो पारो इज्जत नहीं करेगी, ब्लॉक और कर देगी।
पारो के चक्कर में तू देवदास मत बन जाना। देव देव ठीक है, दास मत बन जाना। कभी पता चले तू चढ़ाए खंबा और वो मनाए करवा चौथ, समझा? नौकरी लेके जाना है, उससे पहले नहीं वर्दी में, और पारो के पापा के पास जाना है। टेढ़े मेढ़े रास्ते अपने खिलौने, भूले बिसरे चित्र चित्रलेखा। भूले बिसरे चित्र के लिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला, उपन्यास है ये, साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला। ये किसकी रचना है? ये किसकी रचना है? ये किसकी रचना है? माखनलाल चतुर्वेदी जी, हिमतरंगनी, हिमकिरीटनी, पुष्प की अभिलाषा। तो टेढ़े मेढ़े रास्ते अपने खिलौने, भूले बिसरे चित्र, इससे पहचान लेंगे। चित्रलेखा भी इनका उपन्यास है। भगवती चरण वर्मा जी की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? भगवती चरण वर्मा जी की बात कर रहे हैं। भगवती चरण वर्मा जी की बात कर रहे हैं। और तू बिना नौकरी के भी चल गया ना पारोगे गांव देहात आसपास में, और उसके भाई और पापा आदि के हाथ हत्ते चढ़ गया, तेरा भूत बना देंगे। वो पुराने फिल्मों में नहीं कि देव पारो के घर चला जाता था, पारो और ढाई किलो राल भाल निकल रही है मुंह से। झूठा सच के लेखक बताइए, झूठा सच के लेखक बताइए। झूठा सच दादा कॉमरेड, झूठा सच दाता दादा कॉमरेड, झूठा सच दादा कॉमरेड। इनको साहित्य साहित्य अकादमी अवार्ड, साहित्य अकादमी अवार्ड मिला, लेकिन पता किसके लिए? इनको तेरी मेरी उसकी बात के लिए, तेरी मेरी उसकी बात के लिए, तेरी मेरी उसकी बात के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड मिला। विष्णु प्रभाकर अर्धनारीश्वर उपन्यास, विष्णु प्रभाकर अर्धनारीश्वर उपन्यास, अर्धनारीश्वर उपन्यास। झूठा सच, ये यशपाल है। झूठा सच, झूठ मत पालो। तो भूले बिसरे चित्र चित्रलेखा भगवती चरण वर्मा, झूठा सच दादा कॉमरेड, तेरी मेरी उसकी बात के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड यशपाल। बयासी का डी, तिरासी का डी, चौरासी पिचासी, चौरासी पिचासी। इनको 2023 का हिंदी का साहित्य अकादमी अवार्ड मिला है। हिंदी का 2023 का हाल ही में साहित्य अकादमी अवार्ड मिला है। फांस के लेखक बताइए, फांस के लेखक बताइए। इनको 2023 का हिंदी का साहित्य अकादमी अवार्ड मिला है फांस के लिए। और पता किस पुस्तक के लिए? मुझे पहचानो, मुझे पहचानो, कहां से आया मैं हूं कौन, मुझे पहचानो, मैं एक जीव जंतु हूं, मुझे पहचानो। जीव जंतु ने फांसी लगा दी, जीव जंतु ने फांसी लगा दी। सर संजीव, अच्छे से याद रखेगा। फांस किसकी रचना है? संजीव। संजीव को 2023 का हिंदी साहित्य अकादमी अवार्ड मिला मुझे पहचानो के लिए। जिंदगी नामा 1980 में ज्ञानपीठ, 1980 में ज्ञानपीठ नहीं <coughs> साहित्य अकादमी, साहित्य अकादमी अवार्ड, और यह अवार्ड पाने वाली हिंदी में प्रथम महिला, हिंदी की प्रथम लेखिका, हिंदी की प्रथम लेखिका, लेखिका का मतलब ये महिला लेखक। तो जिंदगी नामा के लेखक पूछा है, जिंदगी नामा, डार से बिछड़ी, ए लड़की, इन सब की रचना याद रखिएगा। कृष्णा सोबती जी की बात कर रहे हैं, कृष्णा सोबती 2017 में ज्ञानपीठ भी मिला, 2017 में ज्ञानपीठ भी मिला, 2017 में ज्ञानपीठ भी मिला। चौरासी का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है। केदारनाथ सिंह, अकाल में सारस, अकाल में सारस, केदारनाथ अग्रवाल अपूर्वा, केदारनाथ अग्रवाल का क्या हो जाता है? अपूर्वा, और केदारनाथ सिंह का क्या हो जाता है? अकाल में सारस। केदारनाथ सिंह का क्या हो जाता है साथी? आप कहोगे भैया केदारनाथ सिंह का अकाल में सारस और केदारनाथ अग्रवाल अपूर्वा, ये बहुत ध्यान दीजिएगा। चौरासी का उत्तर डी, पिचासी का उत्तर डी, छियासी सतासी, छियासी सतासी हिंदी के सफलतम उपन्यासों में गिना जाने वाला आपका बंटी के उपन्यासकार कौन है? आपका बंटी, आपका बंटी एक इंच मुस्कान, आपका बंटी एक इंच मुस्कान, महाभोज नाटक, महाभोज नाटक, ये किसकी रचना है? ये किसकी रचना है? ये किसकी रचना है? चित्रा मुदगल आवा, चित्रा मुदगल आवा, इसके लिए इनको पहला, ये प्रथम महिला जिनको व्यास सम्मान मिला आवा के लिए, चित्रा मुदगल। मन्नू भंडारी मृदुला गर्ग, आपका बंटी, आपका बंटी, याद रखिएगा मृदुला भंडारी, जो ये मन्नू भंडारी अलग है, मृदुला गर्ग अलग है। जब कोई मृदुल बोलता है आपसे प्यार से बोलता है तो आपका मन मिल जाता है उसके साथ, मिलजुल मन की, मिलजुल मन। मन्नू भंडारी की रचना है आपका बंटी मन्नू भंडारी। चारु चंद्रलेख पुनर्नवा, चारु चंद्रलेख पुनर् पुनर्नवा, ये किसके उपन्यास है? चारु चंद्रलेख पुनर्नवा किसके उपन्यास है? देखिए अमृतलाल नागर, अमृत और विष, अमृत और विष के लिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड। सूरदास जी के ऊपर खंजन नयन, सूरदास जी के ऊपर खंजन नयन, तुलसीदास जी के ऊपर मानस का हंस, तुलसीदास जी के ऊपर कौन सी रचना? मानस का हंस। चारु चंद्रलेख पुनर्नवा, अनामदास का पोथा, अनामदास का पोथा, ये सब किसकी रचना है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। ये किनकी रचना है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। छियासी का ये, सतासी का ये, अठासी नवासी का उत्तर दो, अठासी नवासी का उत्तर दो, अठासी नवासी का उत्तर दो। देखिए ममता कालिया दुखम सुखम, ममता कालिया दुखम सुखम, ममता कालिया, मृदुला गर्ग मिलजुल मन, नासिरा शर्मा कागज की नाव, कागज की नाव और पारिजात इसके लिए व्यास सम्मान और पारिजात के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड। चित्रा मुदगल आवा, चित्रा मुदगल आवा, मृदुला गर्ग मिलजुल मन, मृदुला गर्ग मिलजुल मन, मिलजुल मन किसकी रचना है? मृदुला गर्ग की। इनमें से कौन सी पुस्तक प्रेमचंद द्वारा लिखित नहीं है? इनमें से कौन सी पुस्तक प्रेमचंद जी के द्वारा लिखित नहीं है? कौन सी पुस्तक प्रेमचंद जी के द्वारा लिखित नहीं है? मुंशी प्रेमचंद, गोदान गबन, गोदान गबन, सेवा सदन कायाकल्प, सेवा सदन कायाकल्प, रंगभूमि, रंगभूमि करम भूमि, रंगभूमि करम भूमि। ये मंगलसूत्र इनका उपन्यास है अधूरा, मंगलसूत्र इनका अधूरा उपन्यास है, मंगलसूत्र इनका उप-, अधूरा उपन्यास है। करबला इनका नाटक है, कहानीकार है बहुत बड़े कहानीकार। कफन बड़े भाई साहब, कफन बड़े भाई साहब शतरंज के खिलाड़ी, बूढ़ी काकी ईदगाह, पंच परमेश्वर, पंच परमेश्वर पूस की रात, दो बैलों की कथा, ये सब किसकी रचना है? ये सब याद रखिएगा, मुंशी प्रेमचंद जी की कहानी है। तो कायाकल्प, कर्मभूमि, रंगभूमि, ध्रुव स्वामिनी, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त याद है? चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ये सब पुराने जो हमारे भारत के वो रहे राजा, उनके ऊपर जयशंकर प्रसाद जी की रचनाएं। ये किन की रचनाएं? जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। अठासी का उत्तर बी और नवासी का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है। नब्बे इक्यानवे का बताइए, नब्बे इक्यानवे का बताइए। ठेठ हिंदी का ठाठ अधखिला फूल ये किसकी रचना है? ठेठ हिंदी का ठाठ अधखिला फूल, प्रिय प्रवास ये किसकी रचना है? प्रिय प्रवास ये किसकी रचना है? और कौन सी रचना नागा नागार्जुन की नहीं है? जिसने एक एक क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन ध्यान में देखा होगा वो इसको कभी गलत कर ही नहीं सकता, वो इसको कभी गलत कर ही नहीं सकता। इसलिए मैं आपसे फिर से कह रहा हूं, भागना मत, बस इतना कहूंगा। बयासी इसमें वो है, क्या बोलते हैं अपनी, अड़तालीस पे चल रहे हैं हम लोग, तीस स्लाइड और रह गई हैं, इसलिए भागना मत। ठेठ हिंदी का ये तो वर्ण रत्नाकर हो गया, किशोरीदास वाजपेयी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, उसने कहा था इनकी कहानी है, उसने कहा था इनकी बहुत ही फेमस कहानी है। जबकि कछुआ धर्म ये इनका निबंध है। कछुआ धर्म क्या हो जाता है? ये इनका निबंध हो जाता है, कछुआ धर्म निबंध। ठेठ हिंदी का ठाट अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, अधखिला फूल, प्रिय प्रवास। कौन सी रचना देखी? रतिनाथ की चाची, इमरतिया बाबा बटे सन्नास। थोड़ी देर पहले बताया था, दादा कॉमरेड यशपाल, दादाजी ने हम सबको पाला, दादाजी ने हम सबको पाला, यशपाल की रचनाएं। दादा कॉमरेड किसकी रचनाएं? यशपाल की रचनाएं। ये बताइए यशपाल को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था? सब लोग उत्तर दीजिए, ठंडे पड़ गए हो कतई।
दादा कॉमरेड यशपाल, यशपाल को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था? <coughs> तेरी मेरी उसकी बात, तेरी मेरी उसकी बात, तेरी मेरी उसकी बात। तिरानवे। इनमें से कौन सी रविंद्रनाथ टैगोर की रचना नहीं है? मैंने कहा जिसने ऑप्शन अच्छे से देखे, एक्सप्लेनेशन देखा, वो कभी गलती नहीं कर सकता। गुनाहों के देवता सूरज का सातवां घोड़ा, गुनाहों के देवता सूरज का सातवां घोड़ा, गुनाहों के देवता सूरज का सातवां घोड़ा, कनुप्रिया ठंडा लोहा सात गीत वर्ष, कनुप्रिया ठंडा लोहा सात गीत वर्ष, सपना अभी भी, अंधा युग, ये इनका गीति नाटक, ये सब किसकी रचना है? धर्मयुग इनकी पत्रिका, ये सब किसकी रचना है? ये सब किसकी रचना है? अगर वो क्लास ली होगी तो इसमें मजा आ जाएगा। अभी पहली बार क्लास ले रहे हो ये, तो भी अगर तुमने एक्सप्लेनेशन पे ध्यान दिया होगा तो भी कोई नहीं रोक सकता, मजा आ जाएगा आपको। गीतांजलि, दो बहनें, पोस्ट ऑफिस। चंद्रकांता देवकी नंदन खत्री, देवकी नंदन खत्री, चंद्रकांता देवकी नंदन, इसको उपन्यास को पढ़ने के लिए लोगों ने हिंदी सीखी थी, इसने हिंदी का बहुत प्रचार प्रसार किया था चंद्रकांता उपन्यास ने। यह देवकी नंदन खत्री जी की है। गुनाहों के देवता धर्मवीर भारती, गुनाहों के देवता धर्मवीर भारती, गुनाहों के देवता। जयशंकर प्रसाद जी के तीन उपन्यास अधूरा भी बताओ। कंकाल तितली इरावती, इरावती अधूरा है, कंकाल तितली इरावती, इरावती अधूरा। <clears throat> बानवे का उत्तर बी, तिरानवे का ए, चौरानवे पिचानवे का उत्तर दो, चौरानवे पिचानवे का उत्तर दो, चौरानवे पिचानवे का उत्तर दो। सभी साथी मिलकर चौरानवे पिचानवे। अधूरे उपन्यास का नाम बताओ प्रेमचंद जी का अधूरे उपन्यास का। शतरंज के खिलाड़ी किस कहानीकार की रचना है? इनकी एक कहानी और उपन्यासकार है, कहानीकार उपन्यासकार, कवि नहीं है ये। करबला इनका नाटक है, करबला, करबला इनका नाटक है। मानसरोवर नाम से इनकी कहानी आती है, मानसरोवर कहानी संग्रह, मान सरोवर कहानी संग्रह, मान सरोवर कहानी संग्रह। प्रेमचंद जी के अधूरे उपन्यास मंगलसूत्र इनका अधूरा था, मंगलसूत्र इनका अधूरा था। गबन, रंगभूमि, कर्मभूमि, सेवा सदन, कायाकल्प। चलिए भैया, शतरंज के खिलाड़ी, शतरंज के सुदर्शन हार की जीत, सुदर्शन हार की जीत। जयशंकर प्रसाद की पहली कहानी ग्राम पुरस्कार इनकी कहानी है, ग्राम पुरस्कार। चंद्रधर शर्मा गुलेरी उसने कहा था, चंद्रधर शर्मा गुलेरी उसने कहा था। यह प्रेमचंद जी की कहानी है। शतरंज के खिलाड़ी प्रेमचंद, प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास मंगलसूत्र। धनपत राय इनके बचपन का नाम था, धनपत राय। तो नमक का दरोगा भी इनकी कहानी है। चौरानवे सी, पिचानवे बी, छियानवे सत्तानवे, छियानवे सत्तानवे। कफन कहानी किसकी है?
ईदगाह कहानी बूढ़ी काकी, ईदगाह बूढ़ी काकी पंच परमेश्वर, बूढ़ी काकी पंच परमेश्वर, बूढ़ी काकी पंच परमेश्वर भी इनकी कहानी है, पंच परमेश्वर भी इनकी कहानी है, पंच परमेश्वर भी इनकी कहानी है। पूस की रात, पूस की रात भी इनकी कहानी है, पूस की रात भी इनकी कहानी है। बड़े भाई साहब, बड़े भाई साहब, बड़े भाई साहब जैसे तुम्हारा मैं कहते बिल्कुल कितना भी कह दो सुनते नहीं हो। बड़े भाई साहब, ईदगाह बूढ़ी काकी पंच परमेश्वर पूस की रात, बड़े भाई साहब, बड़े भाई साहब नमक का दरोगा, कफन नमक का दरोगा, कफन कफन कफन, शतरंज के खिलाड़ी, ये सब किनकी है? ये सब प्रेमचंद जी की है। तो कफन कहानी किसने लिखी है? प्रेमचंद। रानी केतकी की कहानी इंशा अल्लाह खान, रानी केतकी की कहानी के लेखक इंशा अल्लाह खान। सदल मिश्र नासिकेतोपाख्यान, सदा सुखलाल नियाज सुख सागर, और रानी केतकी की कहानी ये हो जाते हैं इंशा अल्लाह खान। ये कौन हो जाते हैं साथी? इंशा अल्लाह खान हो जाते हैं। छियानवे का भी, सत्तानवे का भी, अट्ठानवे और निन्यानवे का उत्तर दो, अट्ठानवे और निन्यानवे का उत्तर दो, अट्ठानवे और निन्यानवे का उत्तर दो सभी लोग, अट्ठानवे और निन्यानवे का। कल रात से जो आठ बजे हम लोग अंतिम प्रैक्टिस सेट लेकर आ रहा हूं, पांच, अंतिम पांच प्रैक्टिस सेट, उसमें सौ क्वेश्चन देने की कोशिश है, वो तुमसे मिस ना हो। जो रेगुलर आठ बजे वाली क्लास कल से ला रहा हूं। अभी मेरी क्लास के बाद में दस बजे करंट अफेयर की क्लास है, बहुत बढ़िया, और उस क्लास को देख लेना, चार से पांच क्वेश्चन आएंगे। बिखरे मोती, बिखरे मोती सुभद्रा कुमारी चौहान, बिखरे मोती सुभद्रा कुमारी चौहान, मुकुल, मुकुल बिखरे मोती, आ, खूब लड़ी मर्दानी, ये भी इन्हीं की कविता है। कदम का पेड़, ये भी इनकी कविता है। सुभद्रा कुमारी चौहान, सुभद्रा कुमारी चौहान। हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी किशोरी लाल गोस्वामी, किशोरी लाल गोस्वामी, किशोरी लाल गोस्वामी, किशोरी लाल गोस्वामी, किशोरी लाल गोस्वामी द्वारा रचित इंदुमती को हिंदी की प्रथम कहानी। आकाशदीप, इंद्रजाल, आंधी, ये सब जयशंकर प्रसाद जी का कहानी संग्रह। रानी केतकी की कहानी इंशा अल्लाह खान, इंशा <coughs> प्रेम सागर लल्लू लाल। अट्ठानवे का सी आपका बिल्कुल सही है, निन्यानवे का बी आपका बिल्कुल सही है, अट्ठानवे का सी, निन्यानवे का बी। सौ, एक सौ एक का उत्तर दो और एक सौ एक से वन शुरू कर दूंगा, एक सौ एक से क्या शुरू कर दूंगा बच्चा? वन शुरू कर दूंगा, ठीक है।
आचरण की सभ्यता ये किसका निबंध है? मजदूरी और प्रेम ये भी इन्हीं का निबंध है, निबंधकार है ये। मजदूरी और प्रेम ये भी इनका निबंध है। मजदूरी और प्रेम ये भी इनका निबंध है। ये एक निबंधकार है। चिंतामणि किसके निबंधों का संग्रह है? चिंतामणि किसके निबंधों का संग्रह है? देखिए पूरी रचना जिस तरीके से होती है मैंने सब रिवाइज करा दिया आपको। अब मुझे दोष मत देना, मेरे से जितना हो पा रहा है मैं उतना कर रहा हूं, उससे ज्यादा कोशिश। तुम लोगों ने भी बहुत साथ दिया है। ये मैं तुमसे कुछ कहता हूं तो उसका वो मत माना करो, ये बड़े के नाते मेरा भी थोड़ा सा हक है, ठीक है? हक है या नहीं है तुम लोगों पे? थोड़ा बहुत, थोड़ा सा तो होगा। याद रखिएगा, आचरण की सभ्यता सरदार पूर्ण सिंह, आचरण की सभ्यता सरदार पूर्ण सिंह, चिंतामणि रामचंद्र शुक्ल, चिंतामणि रामचंद्र शुक्ल, आलोक पर्व अशोक के फूल, आलोक पर्व अशोक के फूल कुटज, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी, अशोक के फूल कुटज, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी कुटज। तो याद रखिएगा ये सौ का उत्तर ए, एक सौ एक का ए, मजदूरी प्रेम भी नहीं का है सरदार पूर्ण सिंह का। अब मैं दो तीन लिखूंगा, दो तीन। कुटज के लेखक बताओ और इनमें से कौन सी एक जीवनी है? जीवनी होती है किसी और के जीवन पर लिखी गई, आत्मकथा होती है अपने हाथ से, संस्मरण होता है जो हम कुछ याद करके लिखते हैं पुराना, कोई एक छोटी सी कथा उसमें से। चिंतामणि रामचंद्र शुक्ल जी की, रामचंद्र शुक्ल जी का निबंध संग्रह, रामचंद्र शुक्ल जी का निबंध संग्रह। कुटज के लेखक बताइए, कुटज के लेखक बताइए, कुटज के लेखक बताइए। हजारी प्रसाद द्विवेदी, कुटज के हजारी प्रसाद द्विवेदी। देखिए बच्चा याद रखिएगा, ये शरत चंद्र चट्टोपाध्याय की जीवनी है। शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, कौन से शरत चंद्र चट्टोपाध्याय? जिन्होंने देवदास की रचना की, देवदास के लेखक। ये इनके जीवन के ऊपर है, संपूर्ण जीवन। और इसके जीवन के लेखक कौन है? लेखक है विष्णु प्रभाकर। ये लिखी किसने? विष्णु प्रभाकर ने। और लिखी किसके जीवन पर है? शरद चंद्र चट्टोपाध्याय। इस किताब का नाम है आवारा मसीहा, ये एक जीवनी है। तो पूछेगा आवारा मसीहा जीवनी के लेखक कौन है, क्या बताओगे? बताओ यहां तक। आवारा मसीहा, आवारा मसीहा इस जीवनी के लेखक कौन है? तो कहोगे विष्णु प्रभाकर। और ये किसकी जीवनी है? शरद चंद्र चट्टोपाध्याय। नीड़ का निर्माण फिर बसेरे से दूर, दश द्वार से सोपान तक, ये आत्मकथा है हरिवंश राय बच्चन जी की आत्मकथा। दूसरे का उत्तर डी, तीसरे का उत्तर सी। चौथा पांचवा उत्तर दीजिए। पंडित बनारसी दास द्वारा लिखित हिंदी की पहली आत्मकथा, हिंदी की पहली आत्मकथा। देखिए ये हिंदी की पहली, हिंदी की पहली प्रसिद्ध आत्मकथा है। हिंदी की पहली ये प्रसिद्ध आत्मकथा है श्याम सुंदर दास जी की, श्याम सुंदर दास जी की।
श्याम सुंदर दास जी की। पंडित बनारसी दास, लेकिन यहां पे पंडित बनारसी दास कहा है, तो लिखित हिंदी की पहली आत्मकथा बताइए। माटी की मूर्तें, माटी की, देखिए मेरी आत्मकहानी, यह हिंदी की प्रसिद्ध आत्मकथा, हिंदी की पहली प्रसिद्ध श्याम सुंदर दास जी की। और कहते हैं कि बाबू बनारसी दास, सॉरी पंडित बनारसी दास जी द्वारा लिखित हिंदी की पहली आत्मकथा का नाम था अर्ध कथानक। क्या नाम था? अर्ध कथानक। माटी की मूर्तें, ये निबंध है। माटी की मूर्तें किसका है? माटी की मूर्तें राम वृक्ष बेनीपुरी। माटी की मूर्ति मूर्तें राम वृक्ष बेनीपुरी। इन्होंने साथ ही कार्ल मार्क्स इत्यादि की जीवनी भी लिखी है। इन्होंने कार्ल मार्क्स, जेपी इत्यादि की जीवनी भी लिखी है। ठीक है भैया, चार का उत्तर डी, पांच का उत्तर डी, छह सात पर आ जाते हैं, छह सात पर आ जाते हैं। दीप जले शंख बजे, ये किसकी रचना है? दीप जले शंख बजे, ये किसकी रचना है? दीप जले शंख बजे, ये किसकी रचना है? दीप जले शंख बजे, विधा भी बताना है आपको साथी, ये विधा भी बताना है किस विधा की रचना है, ये किस विधा की रचना है। दीप जले शंख बजे, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, ये निबंध है। कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, ये निबंध विधा की रचना है। हिंदी में रिपोर्ताज विधा का जनक किसे माना जाता है? रिपोर्ताज विधा एक रूपाभ करके पत्रिका आती थी, उसमें से ही शुरू हुई है रिपोर्ताज। रिपोर्ट <coughs> बुखार हो जाए खांसी ना हो। रिपोर्ताज विधा का जनक शिवदान सिंह चौहान जी को माना जाता है। किसे माना जाता है? शिवदान सिंह चौहान। छह का बी, सात का सी। आठवां नौवां बताइए। ठिठुरता हुआ गणतंत्र, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, विकलांग श्रद्धा का दौर, विकलांग श्रद्धा का दौर, ये किसकी रचना है? ठिठुरता हुआ गणतंत्र, विकलांग श्रद्धा का दौर। देखिए भवानी प्रसाद मिश्र बुनी हुई रस्सी, भवानी प्रसाद मिश्र बुनी हुई रस्सी। अंधा युग के बताइए गीति नाट्य है, अंधा युग गीति नाट्य है। साथियों मैं आप सभी को बता दूं कि केवल आज रात बारह बजे तक ये जो हमारी हिंदी की सामान्य अध्ययन सामान्य ज्ञान किताब है, ये लास्ट रिवीजन के लिए बहुत फायदेमंद होती है, ना सिर्फ यूपी कांस्टेबल, आगे आपका जीडी, रेलवे कोई भी एग्जाम हो, ये मात्र निन्यानवे रुपए में है। अब सभी लोग इसे फ्लिपकार्ट से सीधे ऑर्डर कर सकते हैं कि सामान्य अध्ययन Exampur सर्च करके, या यही जो वीडियो देख रहे हो आप, इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक है।
अंधा युग के कौन हो जाते हैं? ठिठुरता हुआ गणतंत्र हरिशंकर परसाई, विकलांग श्रद्धा का दौर भी हरिशंकर परसाई। अंधा युग, अंधा युग देखिए नरेश मेहता अरण्य, भवानी प्रसाद मिश्र बुनी हुई रस्सी, श्रीकांत वर्मा मगध, ये धर्मवीर भारती हैं। कौन है अंधा युग के रचनाकार? धर्मवीर भारती हैं। आठवें का डी, नौवें का सी, आठवें का डी, नौवें का सी। दस और ग्यारह का उत्तर दीजिए सभी साथी। लास्ट के कुछ ही क्वेश्चन बचे हैं बीस मिनट के, लास्ट के बीस मिनट के क्वेश्चन बचे, भागना नहीं है कि डुबकियाँ सिंधु में गोताखोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है। मिलते नहीं मोती यूँ ही गहरे पानी में, बढ़ता दुगना विश्वास इसी हैरानी में। आखिर मुट्ठी खाली उसकी हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी भी हार नहीं होती। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का कौन सा नाटक बांग्ला भाषा से अनुदित है? बांग्ला भाषा से हिंदी में लेकर आए। अंधेर नगरी नील देवी, अंधेर नगरी नील देवी, अंधेर नगरी नील देवी, भारत दुर्दशा, याद रखिएगा ये इनके कुछ नाटक हैं। बाला बोधनी, कवि वचन सुधा, हरिश्चंद्र मैगजीन इनकी पत्रिका, सरयू के पार लखनऊ यात्रा, सरयू पार लखनऊ यात्रा, ये इनके, ये इनके यात्रा वृत्तांत, कुछ आप बीती कुछ जग बीती, ये इनका क्या हो जाता है, आ, क्या नाम है, जीवनी, आत्मकथा, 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 कुछ आप बीती कुछ जग बीती। और एक और था इनका पूर्ण प्रकाश कुछ करके इनका वो आ जाता है उपन्यास। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, विद्या सुंदर, विद्या सुंदर जो है इसका बांग्ला भाषा से, बांग्ला भाषा से हिंदी में अनुदित था। नाटक स्कंदगुप्त की रचना किसने की है? नाटक स्कंदगुप्त की रचना किसने की है? नाटक स्कंदगुप्त की रचना किसने की है? स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, एक घूंट, जन्मेजय का नाग यज्ञ, इस तरह के जितने भी प्राचीन जो हमारे राजा महाराजा हुए उनके नाम पर नाटकों की रचना किसने की है? किसने की है साथी? कंकाल तितली रावती, ये इनके उपन्यास। जयशंकर प्रसाद जी का अधूरा उपन्यास बताओ। जयशंकर प्रसाद जी का अधूरा उपन्यास। दस का उत्तर है, ग्यारह का सी आपका बिल्कुल सही है। इरावती इनका अधूरा था, इरावती इनका अधूरा था, इरावती इनका अधूरा था। दस का ए, ग्यारह का सी। चंद्रगुप्त नाटक की रचना बताइए। आषाढ़ का एक दिन आधे अधूरे, आषाढ़ का एक दिन आधे अधूरे, ये किसकी रचना है और ये किस विधा की रचना है? आषाढ़ का दिन आधे अधूरे, ये किसकी रचना और किस विधा की रचना है? किसकी रचना और किस विधा की रचना है? चंद्रगुप्त नाटक के रचनाकार बताइए। भीष्म साहनी, तमस, नीलू नीलिमा नीलोफर, इनके द्वारा अमृतसर आ गया, अमृतसर आ गया।
अमृतसर आ गया, अमृतसर आ गया। चंद्रगुप्त नाटक बताइए, याद रखिएगा जयशंकर प्रसाद जी का है। अंधेर नगरी भारतेंदु हरिश्चंद्र, अंधेर नगरी किसका? अंधेर नगरी चौपट राजा वाला भारतेंदु हरिश्चंद्र। मैंने कहा था ना स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, चंद्रगुप्त, ये सब किनके हैं? जयशंकर प्रसाद जी के, जयशंकर प्रसाद जी के। आषाढ़ का एक दिन <coughs> भीष्म साहनी के और कबीरा खड़ा बाजार में, कबीरा खड़ा बाजार में, कबीरा खड़ा बाजार में हनूस, कबरा खड़ा बाजार में हनूस। आषाढ़ का एक दिन मोहन राकेश, आधे अधूरे ये नाटक है। आषाढ़ का एक दिन आधे अधूरे ये नाटक है मोहन राकेश जी के। बारह का बी, तेरह का डी, चौदह पंद्रह का उत्तर दो, चौदह पंद्रह का उत्तर दो। बिना दीवारों का घर मन्नू भंडारी की कैसी रचना है? ये मन्नू भंडारी की कैसी रचना है? महाभोज, महाभोज, एक इंच मुस्कान, आपका बंटीन का उपन्यास है, आपका बंटीन का उपन्यास है। लेकिन आपसे उपन्यास ये नहीं पूछा, आपसे पूछा बिना दीवारों का घर, बिना दीवारों का घर, बिना दीवारों का घर। आधे अधूरे ये किस विधा में रखा गया है? ये किस विधा में लिखा गया है? मोहन राकेश जी की रचना है। मैंने कहा था जो एक्सप्लेनेशन पे ध्यान देगा, बहुत ही चुनिंदा चीजें ली गई हैं, बहुत ज्यादा चुनिंदा। बिना दीवारों का घर, बिना दीवारों का घर, ये साथी नाटक है। जबकि आपका बंटी उपन्यास महाभोज और बिना दीवारों का घर, महाभोज और बिना दीवारों का घर, अच्छे से याद रखिएगा साथी, बिना दीवारों का घर, इस चीज को ध्यान दीजिएगा सभी लोग। ये नाटक है, ये क्या हो जाता है? नाटक। चलिए, आधे अधूरे, ये भी नाटक है मोहन राकेश जी का। आधे अधूरे भी तो बताया था, आधे अधूरे, आषाढ़ का एक दिन, ये सब नाटक है। तो चौदह का भी पंद्रह का ए, चौदह का भी पंद्रह का ए, सोलह सत्रह का उत्तर दो, सोलह सत्रह का उत्तर दो सभी लोग। लास्ट की बीस क्वेश्चन बचे हैं, बीस स्लाइड। भोर का तारा, इस एकांकी के लेखक, भोर का तारा, भोर का तारा, एकांकी, एकांकी। <coughs> उपेंद्रनाथ अश्क, अंजो दीदी, उपेंद्रनाथ अश्क, अंजो दीदी। याद रखिएगा जगदीश चंद्र माथुर, जगदीश चांद के चांद तारे, चांद तारे वहां से याद रखिएगा भाई। जगदीश चंद्र चांद है तो तारे भी हैं। अंधेर नगरी नाटक के रचयिता, अंधेर नगरी नाटक के रचयिता, अंधेर नगरी जयशंकर प्रसाद जी होते आते हैं। चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, एक घूंट, जन्मेजय का नागयज्ञ, मोहन राकेश आधे अधूरे और आधे अधूरे और एक और है आपका आषाढ़ का एक दिन। भीष्म साहनी आहानूस, कबीरा खड़ा बाजार में, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का है। नील देवी, अंधेर नगरी, ये सब भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के हैं। सोलह का बी, सत्रह का सी, सोलह का बी, सत्रह का सी, अठारह उन्नीस का उत्तर दो। रेशमी टाई एकांकी संग्रह के रचयिता, रेशमी टाई एकांकी संग्रह के रचयिता और पुरस्कार कहानी के लेखक, पुरस्कार कहानी के लेखक जैनेन्द्र कुमार की एक कहानी संग्रह है नीलम देश की राजकन्या, नीलम देश की राजकन्या, नीलम देश की राजकन्या। हार की जीत, हार की जीत सुदर्शन, घोड़े वाली बाबा वाली जो कहानी है, प्रेमचंद की कहानी आप जानते ही हैं। पुरस्कार ग्राम, ये जयशंकर प्रसाद जी की पहली कहानी, ग्राम जयशंकर प्रसाद जी की प्रथम कहानी, ग्राम जयशंकर प्रसाद जी की प्रथम। अब ये रिपीट होने लगे होंगे तुम्हारे दिमाग में और तुम लोग पहले से ज्यादा मजबूती से उत्तर दे रहे होगे। मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? सब लोग पहले से ज्यादा उत्तर दे रहे हैं। और क्लास के बाद में आज ही आज इसको जरूर ले लेना है, बहुत काम है, निन्यानवे रुपए में मात्र। सभी इस क्लास के लिंक से तुरंत ऑर्डर कर देना, घर पहुंच जाएगी। पहले कर दोगे तो सबसे पहले आपकी निकल जाएगी। राम कुमार वर्मा, रेशमी टाई राम कुमार वर्मा। पुरस्कार जयशंकर प्रसाद जी की है। पुरस्कार किसकी कहानी है? जयशंकर प्रसाद जी की। अठारह का बी, अठारह का बी, उन्नीस का सी, अठारह का बी, उन्नीस का सी, अठारह का बी, उन्नीस का सी, बीस इक्कीस का बताइए। मजदूरी और प्रेम, ये भी निबंध है। मजदूरी और प्रेम, इसके लेखक बताइए। थोड़ी देर पहले बताया था। मजदूरी और प्रेम, इसके लेखक बताइए कौन है। थोड़ा तेजी से चलिएगा। पचपन खंबे लाल दीवारें, पचपन खंबे लाल दीवारें, रुकोगी नहीं राधिका, रुकोगी नहीं राधिका, ये भी नहीं की है। रुकोगी नहीं राधिका, ये भी नहीं की रचना है। मजदूरी और प्रेम, मजदूरी और प्रेम, प्रेम के बिना इंसान पूरा कहां होता है? सरदार पूरण सिंह, सरदार पूरण सिंह। पचपन खंबे लाल दीवारें, उषा प्रियंवदा, पचपन खंबे लाल दीवारें, उषा प्रियंवदा, रुकोगी नहीं राधिका वाली। बीस का उत्तर एक, किसका उत्तर सी। बाईस तेईस का बताइए। आनंद मठ के लेखक, अमृत और विष के लेखक। मुझे तो मजा आ रहा है उत्तर देने में, क्योंकि इतनी बार तुम लोगों ने पढ़ लिया, रिवीजन कर लिया, आनंद आ जाएगा। यही होता है रिवीजन। तुम क्या करते, एक तरफ से करते। मैंने चुनिंदा लिया, पांच सौ चीजों का भी रिवीजन नहीं किया जाता।
आनंद मठ, देखिए शरदचंद्र चट्टोपाध्याय चटर्जी, इन्होंने देवदास लिखी, देवदास। आनंद मठ के लेखक बंकिम चंद्र चटर्जी, यहीं से वंदे मातरम लिया गया, यहीं से वंदे मातरम लिखा गया, लिया गया। अमृत और विष, ये किसकी रचना है? इन्होंने खंजन नयन किसकी जीवनी जैसा है? खंजन नयन किस भक्ति काल के कवि के ऊपर है? और मानस का हंस किस भक्ति काल के कवि के ऊपर है? मानस का हंस किस भक्ति काल के कवि के ऊपर है? मानस का हंस किस भक्ति काल के कवि के ऊपर है? मानस का हंस किस भक्ति काल के कवि के ऊपर है? <coughs> साथियों आज आपको एक चमत्कार और दिखाऊंगा, क्लास के लास्ट में देख लेना, बोल देना भैया चमत्कार दिखा के बंद करो। चमत्कार देख के जाना, जादूगर का चमत्कार, जादूगर का चमत्कार। बोल जमालू, चमत्कार दिखा दूं, एक के दो बना दूं, ले जोड़ा बना दूं, जोड़ा बना दूं ना जी, तीन बना दो। वह जोड़े की बात थी, तीन की नहीं थी। तो चमत्कार दिखाऊंगा तुम्हें अभी। आनंद मठ के लेखक बंकिम चंद्र चटर्जी, आनंद मठ के लेखक बंकिम चंद्र। अमृत और विष अमृतलाल नागर, अमृत और विष। खंजन नयन सूरदास जी के ऊपर, सूरदास जी के ऊपर। मानस का हंस अमृतलाल नागर के ऊपर, अमृतलाल नागर जी का, ये सूरदास जी, तुलसीदास जी के ऊपर, ये तुलसीदास जी के ऊपर। ठीक है भैया। केदारनाथ अग्रवाल अपूर्वा, केदारनाथ अग्रवाल अपूर्वा। हार सुमित्रानंद जी का उपन्यास है। बाईस का उत्तर डी, तेईस का उत्तर बी, चौबीस पच्चीस का उत्तर दो, चौबीस पच्चीस का उत्तर दो। ठीकरे की मंगनी, ठीकरे की मंगनी, पारिजात, पारिजात, कागज की नाव, ठीकरे की मंगनी, पारिजात, कागज की नाव, ये सब किसकी रचना है? ठीकरे की मंगनी, पारिजात और साथ ही कागज की नाव, ये सब किसकी रचना है? थोड़ा सोच समझकर और थोड़ा जल्दी से कहीं सोचने समझने में ही पूरा समय ले लो। कागज की नाव के लिए व्यास सम्मान, पारिजात के लिए साहित्य अकादमी, पारिजात के लिए कौन सा हो जाता है? साहित्य अकादमी, पारिजात के लिए साहित्य अकादमी। और बताइए साथी, ये किसकी रचना है? ये किसकी रचना है? अभी मेरी क्लास के बाद में बहुत बढ़िया सी करंट अफेयर इत्यादि की क्लास है, याद रखिएगा। नासिरा शर्मा, तुरंत सोच जाना चाहिए था। काशी काशी रेहन पर रघु, काशी काशी रेहन पर रघु, ये किसकी रचना है? चमत्कार देखना मत भूलना आज। गिरे जमालू चमत्कार दिखा दूं, पूरा देख के जाना।
पूरा देख के जाना। चौबीस का डी, काशी का अस्सी, काशी का अस्सी, काशीनाथ सिंह, काशी का अस्सी, सरदार। इन हाथों ने हथियार छोड़े हैं, चलाना नहीं भूले। ये डायलॉग इसका थोड़ी ना था, ये तो हाँ इसी का तो सनी देओल का ही तो था, उसका जिद्दी फ़िल्म का। जिद्दी थी कौन सी थी वो जिसमें काजल ने उसको धोखा दे दिया था। चौबीस का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है, चौबीस का उत्तर डी आपका बिल्कुल सही है। काशी का अस्सी काशीनाथ सिंह, काशी का अस्सी काशीनाथ सिंह। पौध धूल पौधों पर गोविंद मिश्र। चौबीस का उत्तर डी, पच्चीस का उत्तर ए। छब्बीस सत्ताईस, छब्बीस सत्ताईस। हरिवंश राय बच्चन ने अपने इंग्लैंड प्रवास के दौरान कौन सा गीत संग्रह लिखा? कौन सा गीत संग्रह लिखा? होरी गोबर, ये किसके ना, होरी होरी किस उपन्यास का नायक है? और गोबर, गोबर भी इसका एक चरित्र है, गोबर भी इसका एक पात्र है, गोबर भी इसका एक पात्र है। तो सब लोग ऑर्डर कर देना ये किताब। सुबह से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था मैं, तुम आओगे तब तुम्हें बताऊँगा। हरिवंश राय बच्चन ने अपने इंग्लैंड प्रवास के दौरान प्रणय पत्रिका, प्रणय पत्रिका, प्रणय पत्रिका, होरी गोदान का है। होरी किसका है? गोदान का। होरी गोदान का है भैया, होरी गोबर, प्रेमचंद जी द्वारा लिखा, प्रेमचंद जी द्वारा लिखा। 26 का ए, 27 का सी, 26 का ए, 27 का सी। अग्निपथ किसकी रचना है? अग्निपथ किसकी रचना है? सीता वनवास से संबंधित एक काव्य रचना, इसके लेखक भी बताने हैं, इसके लेखक भी बताने हैं, इसके साथ ही लेखक भी बताने, लेखक कौन है, इसके लेखक भी बताने। बहुत बढ़िया, आप सभी को इसके लेखक भी बताने बच्चा, बहुत बढ़िया, आपको सभी को इसके लेखक भी बताने। एक सीता जी के उपन्यास से संबंधित है, सीता जी के वनवास से, सीता जी के वनवास से, बिल्कुल सही। ध्यान दीजिएगा, अग्निपथ तो हरिवंश राय बच्चन जी की है कि वृक्ष हो भले खड़े हो घने हो बड़े, तनिक पत्र छाओ भी मांग मत मांग मत मांग मत, तू ने रुकेगा कभी ने तू थकेगा कभी, तू ने मुड़ेगा कभी, कर शपथ कर शपथ कर शपथ, अग्निपथ अग्निपथ अग्निपथ। सीता वनवास से संबंधित प्रवाद पर्व, यह नरेश मेहता की रचना है। प्रवाद पर्व नरेश मेहता, 28 का ए 29 का डी, 28 का ए 29 का डी, 30 31 का बताइए। मुझे तोड़ लेना वनमाली, मुझे तोड़ लेना वनमाली, और उस पथ पर देना फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाएँ वीर अनेक। यह एक पुष्प की अभिलाषा करके कविता थी, यह पुष्प की अभिलाषा करके कविता की लाइनें कि एक फूल जो है उसके मन की इच्छा है कि वो किसी माला में ना गूथा जाए, वो बेशक रास्ते में फेंक दो, लेकिन उस रास्ते में जिस रास्ते से वीर सैनिक बॉर्डर की रक्षा करने जा रहे हो। मैथिली शरण गुप्त, बालकृष्ण शर्मा नवीन, रामधारी सिंह दिनकर, माखनलाल चतुर्वेदी जी, इनको 1955 में हिमतरंगिणी के लिए पहला, हिंदी के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड। माखनलाल चतुर्वेदी जी, एक भारतीय आत्मा, कुमार संभव, रघुवंशम, मालविकाग्निमित्रम, ऋतु संहारम, ऋतु संहारम, ऋतु संहारम, विक्रमोर्वशीयम, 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 ये सब किसकी रचनाएं हैं? तो याद रखिएगा ये कालिदास, ये महाकवि कालिदास की रचनाएं। ये किसकी रचना है? महाकवि कालिदास। तीस का डी, इकतीस का बी, तीस का डी, इकतीस का बी, बत्तीस तैतीस का उत्तर दो। बच्चों की कहानियां लिखने वाले और चाचा चौधरी पात्र के रचनाकार, चाचा चौधरी पात्र के रचनाकार, चाचा चौधरी पात्र के रचनाकार, चाचा चौधरी पात्र के रचनाकार प्राण कुमार शर्मा, प्राण कुमार शर्मा, प्राण कुमार शर्मा। झांसी की रानी सुभद्रा कुमारी चौहान, झांसी की रानी सुभद्रा कुमारी चौहान। बत्तीस का बी, तैतीस का डी, बत्तीस का बी, तैतीस का डी, चौंतीस पैंतीस हुंकार काव्य संग्रह के रचनाकार और पत्रिका धर्मयुग के संपादक, पत्रिका धर्मयुग के संपादक, पत्रिका धर्मयुग के संपादक। हुंकार हुंकार हुंकार। तेजी से दो उत्तर, फिर दिखाऊंगा तुम्हें चमत्कार। अरे जमूरे, रामधारी सिंह दिनकर जी, रामधारी सिंह दिनकर जी, हुंकार कुरुक्षेत्र उर्वशी। ये धर्मवीर भारती, धर्मयुग धर्मवीर भारती, चौंतीस का डी, पैंतीस का सी, छत्तीस सैंतीस का बताओ, छत्तीस सैंतीस का बताओ। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी, इन्हीं के नाम पर द्विवेदी युग, इन्हीं के नाम पर द्विवेदी युग। अठारह साल संपादक रहे, उन्नीस सौ तीन से उन्नीस सौ इक्कीस तक अठारह वर्ष संपादक रहे। इसी वजह से जो उन्होंने इस पत्रिका के संपादक के तौर पर हिंदी की सेवा की, इसी वजह से इनके आधुनिक हिंदी साहित्य का दूसरा युग द्विवेदी युग कहा जाता है, द्विवेदी युग कहा जाता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी द्वारा संपादित पत्रिका इनमें से कौन सी नहीं है? इनमें से कौन सी एक नहीं है? तो कौन सी पत्रिका? सरस्वती, सरस्वती पत्रिका इंडियन प्रेस, चिंतामणि घोष, उन्नीस सौ। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, बालाबोधनी कवि वचन सुधा हरिश्चंद्र मैगजीन, आनंद कादम्बनी मिर्जापुर से छपती थी। ये प्रेमघन, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन अठारह सौ इक्यासी।
मिर्जापुर से प्रकाशित होती थी। कहां से? मिर्जापुर। छत्तीस का बी, सैंतीस का ए, छत्तीस का बी, सैंतीस का ए, अड़तीस। यहां पे साथी कुछ रचना, उनके रचनाकार सुमेलित कीजिए। रचना और रचनाकार को सुमेलित कीजिए, रचना और रचनाकार को सुमेलित। बेटा इसके बाद में जो क्लास है करंट अफेयर आधारित, जितना भी तुम्हारी स्ट्रेटेजी के राज्य, राजधानी, मुद्रा, जहां भी प्रधानमंत्री राष्ट्रपति गए या कोई आया वो बहुत पूछी जाती है। वहीं पर साथी जितने भी मृत्यु निबंध, जो कोई मरा जिया, कहीं पर कोई सम्मेलन कुछ भी हुए, कहीं पर कोई संगठन वगैरह, बहुत ही सॉलिड सी क्लास है अभी मेरी क्लास के बाद में। देखो दो तरीके के स्टूडेंट होंगे, जो इस बार हर हाल में अपना पूरा जान लगा देना चाहता है, कहते ना जोर लगा के हाइसा, जिसके जीवन में एक है कि वर्दी मेरा जुनून, तो वो लेगा। और जिसको सोना है मौज लेनी है वो कोई ऐसे फालतू का प्रैक्टिस सेट उठा के लगाने लगेगा, कुछ ऐसे रिवाइज करने लगेगा अपने आप को तीस मार खा समझ के, क्योंकि मूर्ख है टीचर तो बताने वाला। नागपति वियोग, ये मलिक मोहम्मद जायसी। ब्रह्म राक्षस, ब्रह्म राक्षस देखिए झूठा सच, या जाता यशपाल। और अब एक तो क्लियर आ गई, ए का तीन हो जाएगा, सी का दो हो जाएगा, ए का तीन सी का दो, देखो ए का तीन सी का दो कहीं नहीं है, केवल इसमें ए का तीन सी का दो। तो ब्रह्म राक्षस मुक्ति बोध, ब्रह्म राक्षस मुक्ति बोध और असाध्य वीणा एक। तो जब आपको कुछ नहीं आता तो आप ये बहुत ही मदद करते हैं ऑप्शन हटा के। अड़तीस का बी, उनतालीस चालीस, उनतालीस चालीस, हिंदी का पहला समाचार पत्र, हिंदी का पहला समाचार पत्र 1826 कोलकाता से, जुगल किशोर शुक्ल इसके संपादक, जुगल किशोर शुक्ल इसके संपादक, जुगल किशोर शुक्ल इसके संपादक, जुगल किशोर शुक्ल। बंगदूत ये राजा राममोहन राय। हिंदी प्रदीप बालकृष्ण भट्ट जी का था, क्योंकि प्रताप नारायण मिश्र जी का ब्राह्मण। उदंत मार्तंड, उदंत मार्तंड, उदंत मार्तंड। मृच्छकटिकम किसकी रचना है? मृच्छकटिकम किसकी रचना है? मृच्छकटिकम किसकी रचना है? शूद्रक की। उनतालीस का डी, चालीस का ए, उनतालीस का डी, चालीस का ए। इकतालीस बयालीस थोड़ा तेजी से उत्तर दो, इकतालीस बयालीस थोड़ा तेजी से उत्तर दो, इकतालीस बयालीस थोड़ा तेजी से उत्तर दो। संगीत राज पुस्तक की रचना किसने की है? संगीत राज पुस्तक की रचना किसने की है? संगीत राज पुस्तक की रचना किसने की है? संगीत राज पुस्तक के रचयिता आपको बताने हैं। बिल्कुल सही सर, महाराणा कुंभा, महाराणा कुंभा। संगीत रत्नाकर की बात नहीं हो रही है, संगीत राज की बात हो रही है। प्रेमचंद किस पत्रिका के संपादक? हंस के संपादक, हंस के संपादक। <coughs> इकतालीस बयालीस से, इकतालीस बयालीस से, तैतालीस चौवालीस, रघुवंशम किसकी रचना है? रघुवंशम किसकी रचना है? कुमार संभव रघुवंश ऋतु संहारम, विक्रमोर्वशीयम, अभिज्ञान शाकुंतलम, कुमार संभव मालविकाग्निमित्र, ये किसकी रचना है? प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन कब कहां पर हुआ? टोटल बारह हो चुके I M I M T I M I M F, एक दो तीन चार पांच छह, अच्छा यूएस यूएस आ गया इसमें से, US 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 I M I M T US US I M F, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। Bharat Mauritius, Bharat Mauritius, Trinidad Tobago, UK, Suriname, America, South Africa, India, Mauritius, Fiji. Raghuvamsham ये कालिदास की, रघुवंशम कालिदास की, कालिदास। और ये कब हुआ? तो उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर नागपुर। तैतालीस का बी, चौवालीस का डी, तैतालीस का बी, चौवालीस का डी, तैतालीस का बी, चौवालीस का डी, पैंतालीस छियालीस का बताओ। महादेवी वर्मा जी को नीरजा के लिए कौन सा पुरस्कार मिला? नीरजा के लिए कौन सा पुरस्कार मिला? महादेवी वर्मा जी को नीरजा के लिए, देखिए ज्ञानपीठ नीरजा के लिए नहीं मिला था, नीरजा के लिए नहीं मिला था, ये चीज अच्छे से याद रखिएगा, ये बहुत ही आपको ध्यानपूर्वक बात देनी है, ये साथी आपको बहुत ही ज्यादा ध्यानपूर्वक बात देनी है कि इस यामा के लिए मिला था, वो तो इन्हें यामा के लिए मिला था, बिल्कुल सही सर। सक्सेरिया, नीरजा सक्से, नीरज को सक्सेस मिल गई, सक्सेरिया ज्ञानपीठ यामा के लिए, प्रथम भारत भारती तो संपूर्ण रचनाओं के लिए। कथाकार संजीव कोन की किस रचना के लिए इंदु शर्मा अंतर्राष्ट्रीय कथा सम्मान मिला था? ये साथी आवा के लिए, आवा के लिए ये चित्रा मुदगल को भी मिल चुका है, आवा के लिए चित्रा मुदगल को। संजीव कोन की किस रचना के लिए? संजीव कोन की किस रचना के लिए? जंगल जहां शुरू होता है, जंगल जहां शुरू होता है, जंगल जहां शुरू होता है। पैंतालीस का बी, छियालीस का सी, पैंतालीस का बी, छियालीस का सी, सैंतालीस। बेटा पांच सात क्वेश्चन और बचे, <coughs> पांच सात क्वेश्चन और बचे। प्रेम में भगवान इस रचना के लिए जैनेन्द्र को क्या मिला? सर भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय, प्रेम में भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय पुरस्कार जैनेन्द्र को प्रेम में भगवान रचना के लिए। सैंतालीस का बी, अड़तालीस का बताओ। धूल पौधों पर गोविंद मिश्र को कौन सा पुरस्कार साल 2013 में? धूल पौधों पर के लिए साल 2013 में गोविंद मिश्र को, याद रखिएगा सरस्वती सम्मान। अड़तालीस का बी, उनचास पचास का उत्तर दो। हिंदी साहित्य अकादमी से पुरस्कृत कल सुनना मुझे किसकी रचना है? सुदामा पांडे, इनका पहला नाम है, उपनाम इसमें दे रखा है।
कल सुनना मुझे बताइए किसकी रचना है? भीष्म साहनी को तमस के लिए, श्रीलाल शुक्ल जी को क्या नाम है राग दरबारी के लिए, राग दरबारी, यशपाल को तेरी मेरी उसकी बात के लिए, तेरी मेरी उसकी बात के लिए। अलका सरावगी कलिकथा वाया बाईपास, इसके लिए हिंदी साहित्य अकादमी, हिंदी साहित्य अकादमी। सुदामा पांडे धूमिल को कल सुनना मुझे, उनचास का ए पचास का सी। इक्यावन बावन, इक्यावन बावन अलका सरावगी को किस रचना के लिए हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया? और आग की हंसी 2015 में साहित्य अकादमी किससे मिला? इस बार सरस्वती सम्मान, इससे पिछली बार सरस्वती सम्मान भी मिला और आम के पत्ते के लिए व्यास सम्मान भी मिला। आग की हंसी, अलका सरावगी, कलिकथा वाया बाईपास, कलिकथा वाया बाईपास और आग की हंसी के लिए रामदरश मिश्र, आग की हंसी के लिए रामदरश मिश्र। इक्यावन का सी, बावन का सी, इक्यावन का सी, बावन का सी। तिरपन चौवन काशीनाथ सिंह रेहन पर रघु के लिए क्या मिला था? रेहन पर रघु के लिए क्या मिला था? काशी का अस्सी भी इनकी रचना है, काशी की, काशी का अस्सी भी याद रखिएगा इनकी रचना है। लेकिन यहां से जो पूछा है वो साथी रेहन पर रघु के लिए 2011 में साहित्य अकादमी अवार्ड, 2011 में साहित्य अकादमी। और कागज की नाव के लिए कौन सा 2016 में नासिरा शर्मा को साहित्य अकादमी द्वारा किस पुरस्कार के लिए, पारिजात के लिए, जबकि कागज के नाव के लिए व्यास सम्मान 2019 में कागज की नाव के लिए व्यास सम्मान, पारिजात के लिए साहित्य अकादमी थोड़ी देर पहले बताया था। तिरपन का ए, चौवन का डी, तिरपन का ए, चौवन का डी। पचपन छप्पन, पचपन छप्पन उत्तर दो, पचपन और छप्पन उत्तर दो। अब साथी चमत्कार देखने के लिए तैयार हो? वादा करो बिना चमत्कार देखे नहीं जाओगे। जमूरे वादा करो बिना चमत्कार देखे नहीं जाओगे। चमत्कार दिखा दूं, चमत्कार दिखा दूं, बिना पेपर दिए यूपी कांस्टेबल पार करा दूं, बिना पेपर दिए। एक बार आंख बंद करके बोल, एक बार आंख बंद करके बोल, बिना पेपर दिए, बिना पेपर दिए कि बोलो जी सीधी सीधी वर्दी भेज दूं तेरे अंदर, चलो तेरे अंदर सीधी वर्दी भेज दूं। देख वर्दी आ रही है, देख थोड़ा सा ऊपर निगाह कर, एक बार ऊपर निगाह कर, देख वर्दी तेरे पास आ गई, देख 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 वर्दी, मन से देख, मन की आंखों से, ये आंखों से नहीं दिखेगी, ये आ रही है वर्दी तेरे पास, मन की आंखों से देख, ये वर्दी तुझे मन की आंखों से दिखेगी, ये काली आंखों से नहीं दिखेगी तुझे, मन की आंखें, मन बंद कर, मन बंद कर, एक बार आंख बंद कर, एक बार बोल दे दिखा दो, बोल दे दिखा दो, घर में कोई आसपास हो तो उससे भी बुलवा दे कि जी दिखा दो एक बार वर्दी में, वर्दी में दिखा दूं कैसा लगेगा, वर्दी में दिखा दूं कैसा लगेगा। अरे वर्दी जब आएगी जब पढ़ेगा टम्पू, कोई चमत्कार नहीं होगा। नहीं तो चमत्कार है जो तुमने परसों की कृषि की क्लास ली थी। आठ क्वेश्चन कृषि क्या है आज आर ओ आर ओ में, सात क्वेश्चन तुम्हारी क्लास से। पहला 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 कृषि विश्वविद्यालय, देखो पहला कृषि विश्वविद्यालय कितने बढ़िया तरीके से वन डे अगो, याद रखिएगा झूठ बोल रहा हूं तो, एक दिन पहले, एक दिन बाद। ये देखिए भारतीय चरागा चारा, और देखिए झांसी वाला भारतीय चरागा चारा, यहां पे दो स्टार भी लगाए थे, इंपॉर्टेंट है, आ गया सीधा सीधा, बाकी भी वन डे अगो। तीसरा क्वेश्चन एमपीडा स्थापना और मुख्यालय कोची, यहां पे कलकत्ता, एमपीडा समुद्री प्रोडक्ट, और तुम्हें बताया था बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा के केरल कोची, और स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन था तुम्हारी क्लास से वन डे अगो, झूठ नहीं बोल रहा कुछ भी। फिर आ गया ये देखो झूमिंग मूविंग बताई थी, यहां पर ये वाला लगाया था, लिख के भी बताया था कि लदांग कहां पर होती है, इंडोनेशिया, लदांग इंडोनेशिया, मिल्पा मेक्सिको, केवल दो सुमेलित था। ये भी कितना तगड़ा क्वेश्चन है, ये भी कितना तगड़ा क्वेश्चन है। लदांग होती है दक्षिण पूर्व एशिया, ये दक्षिण पूर्वी, ये उत्तर पूर्वी भारत होता, केवल दो सुमेलित है, केवल दो सुमेलित है, केवल दो सुमेलित है। तो ये क्या है, चमत्कार, चमत्कार। ये भी सर देखो आज इस क्लास से आर ओ में आठ क्वेश्चन कम से कम आठ बच्चे खुद कह रहे हैं। फिर देखो ये देखो बताया था ना मिल्पा विल्पा, मैक्सिको मिल्पा, ये जो मैंने बताई थी तुम्हें वन डे अगो, झूठ नहीं बोल रहा। आगे आ जाता है मसाला बोर्ड, चाय board, rubber board, coffee board, पूछा था कौन सा एक सुमेलित नहीं है, तो देखो चाय बोर्ड, कॉफी बोर्ड, स्टार लगाया था कॉफी बोर्ड बंगलुरु में, यहां पे हैदराबाद दिया गया था, यहां पे हैदराबाद दिया गया था। वन डे अगो एक ही क्लास से चमत्कार, टोबैको मसाला बोर्ड एक ही क्लास से चमत्कार। उत्तर प्रदेश में नौ आर्थिक क्षेत्र, ग्यारह कृषि जलवायु, बताता उत्तर प्रदेश में वैसे तो तीन जलवायु हैं, टोटल आ जाए नौ, यहां पर ग्यारह दे रखे थे, गलत हो जाता, आर्थिक भी नौ नहीं है। तो ये भी कितने दिन पहले, वन डे पहले का क्वेश्चन, एक दिन पहले जो आपकी क्लास थी। और लो शुष्क वन अनुसंधान संस्थान, शुष्क अनु, क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कजरी वगैरह, यहीं पर एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, इस तरीके के सारे क्वेश्चन ये कृषि वाली क्लास से, और वो तो तुम्हारे कांस्टेबल के लेवल की थी, ये आर वगैरह के लेवल की भी नहीं थी। सोचो अगर तुम्हारे में क्या जलवे उड़ेंगे। तो ये वो चमत्कार था कि जिससे वर्दी आएगी जब तुम क्लास लोगे, तुम में से जिसने नहीं ली ना, तुमसे मिलूंगा सत्रह अठारह तारीख को, और तुम्हारा तुम्हारी रहट बाहर आ रही होगी यहां तक, और सूती भी नहीं जा रही होगी तुमसे। और जो रेगुलर Exampur के बच्चे हैं वो ऐसा तोड़फोड़ मचा देंगे, आनंद आ जाएगा। बताइए साहित्य रिवाइज हो गया, साहित्य दिमाग में घुस गया, जमूरे जमूरे बोल तेरे साहित्य दिमाग में घुसा, साहित्य घुस गया तेरे दिमाग में। तो चल एक और क्वेश्चन दे रहा हूं, पांच क्वेश्चन पांच दूनी दस नंबर की क्लास बता दूं, पांच दूनी दस नंबर की क्लास बता दूं, बोल तो तेरे नंबर जीके में इस बार बत्तीस प्लस क्वेश्चन करा दूं, बोल एक बार, बोल एक बार मन की आंखों से, करा दो, करा दो भैया, करा दो।
तो साथी तुरंत इस क्लास में चले जाओ मेरी तरफ से। रात दस बजे संपूर्ण करंट अफेयर शुरू हो गई है, इस क्लास में सीधे चले जाओ। आज पांच क्वेश्चन पढ़ के सोना, आज पांच क्वेश्चन पढ़ के सोना, आज पांच क्वेश्चन सीधे वादा करो, पांच क्वेश्चन पढ़ के सोगे, वादा करो पांच क्वेश्चन पढ़ के सोगे। गुरुजी की क्लास है, इसमें केवल और केवल करंट अफेयर नहीं है, इसमें जितना भी प्रधानमंत्री यहां वहां कहीं गए, सारी देश, राजधानी, मुद्रा, संगठन वंगठन, जिसका जन्म हुआ, जो मर गया, सबकी जानकारी है। कुछ नहीं करना, हाथ पकड़ो, हाथ पकड़ो, हाथ पकड़ो, यहां से सीधे आ जाओ। एक और इस क्लास का पीडीएफ चाहिए, इस क्लास का पीडीएफ चाहिए तो ये मोर लगा हुआ है, मोर लगा हुआ है, यहां पर विवेक सर नोट्स करके है। और उससे बढ़िया नीचे यहां पे अध्ययन, ये साथी सामान्य अध्ययन की किताब है। सभी साथी अभी ऑर्डर कर लो मात्र एक सौ उनचास रुपए में, मात्र एक सौ उनचास रुपए में घर पहुंचकर फ्लिपकार्ट पर सीधे। और ये रिवाइज करने के लिए सुपर डुपर है किसी भी एग्जाम के लिए। अभी जाके ऑर्डर कर लेना, अभी जाके। क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, पीडीएफ तुरंत अपलोड कर दूंगा। और तुरंत साथी आप सभी लोग इस क्लास में पहुंच जाओ, क्लास शुरू हो चुकी है। तुरंत इस क्लास से सीधे के सीधे गुरुजी की क्लास में पहुंच जाओ और संजीत सर को मेरा हाय कह देना, संजय सर को मेरा हाय कह देना, बोला गुरुजी ने भेजे, जय हिंद बोल देना, जय हिंद बोल देना संजीत सर को, जय हिंद सर, जय हिंद, जय हिंद गुरुजी। भाई वाह, ये रही है क्लास से सीधी पहुंच जाओ। तो जमूरो इस बार, इस बार जादू कर दोगे पेपर में, इस बार चमत्कार दिखा दो पूरे इंडिया को, पूरे घर वालों को। ऐसा पेपर करके आओ कि वर्दी सीधी आ जाए। बोल दो जोड़ा बना दूं, निकाल दो एक क्वेश्चन में से दूसरा क्वेश्चन। चलो आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी। मैं तुरंत चले जाओ गुरुजी की क्लास में, क्लास शुरू हो चुकी है मेरी तरफ से। जय हिंद। बीस हजार कम से कम आज गुरुजी के लाइव होने चाहिए। Thank you, जय हिंद, जय भारत, जय Exampur। और कल से जीके की क्लास मत छोड़ना, संस्कृति वंस्कृति, आईपीसी सीआरपीसी जो थोड़ा बहुत बचा है, सारी छह दिन जीके करा रहा हूं दबियत से। हिंदी पे अब नहीं दूंगा ध्यान, हिंदी केवल रात आठ बजे, जीके पे होगा पूरा ध्यान। और जैसे तुम्हें फंसाया, जैसे तुम्हारे लिए फंसाया मैंने आर ओ आर ओ में, वैसे फंसा दूंगा तुम्हारे लिए UP POLICE constable में। ठीक है, चलो thank you, धन्यवाद, जय हिंद।